जय गुरुजी संगत जी। गुरुजी को बहुत बहुत कोटि कोटि प्रणाम। गुरुजी की प्यारी संगत को बहुत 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 प्यार। जय गुरुजी। गुरुजी का बहुत शुक्राना आज फिर मुझे ये सेवा देने का कि मैं यहाँ इतने प्यारे गुरु परिवार के पास बैठ के, गुरुजी के दरबार में बैठ के गुरुजी का गुणगान कर सकूँ, गुरुजी की दी हुई ब्लेसिंग्स को सत्संग के रूप में आपके साथ शेयर कर सकूँ और हम सब गुरुजी का गुणगान करें, क्योंकि गुरुजी के गुणगान से बढ़कर कोई पार्ट नहीं है। गुरुजी का गुणगान सबसे बड़ा पार्ट है। तो आओ आज गुरुजी का गुणगान करते हैं। कहते हैं जो सत्संग सुनाता है उसका भी कल्याण और जो सुनता है उसका भी। तो आज गुरुजी हमारा कल्याण करेंगे। गुरुजी से अरदास है कि गुरुजी तक ये मेरा शुक्राना पहुंचे। गुरुजी हम सबको इसी तरह ब्लेस करते रहें और हमारा हाथ हमारा साथ कभी ना छोड़ें। तो गुरुजी की आज्ञा से ही मैं ये सेवा शुरू करती हूँ। संगत जी, गुरुजी का शुक्राना है कि गुरुजी ने हर सैटरडे इंडिया टाइम 8 पीएम के लिए ये सेवा दी है कि जो गुरुजी ने बुक ब्लेस की थी मेरे गुरुजी की महिमा, और इंग्लिश में जिसका नाम है महिमा ऑफ माई गुरुजी, वो बुक में जो गुरुजी ने अपने दी हुई ब्लेसिंग्स को सत्संग के रूप में कंपाइल कराया है, तो गुरुजी ने ये सेवा दी है वो सत्संग मैं आप सब लोगों के साथ शेयर कर सकूं ताकि पॉजिटिविटी बढ़े, आपको भी ब्लेसिंग्स मिले, मुझे भी मिले, गुरुजी तक शुक्राना पहुंचे, हमारा गुरु परिवार बढ़े। तो इसी पेज पे एवरी सैटरडे इंडिया टाइम 8 पीएम ऐसे ही हम जुड़ेंगे, गुरुजी का गुणगान करेंगे, सत्संग शेयर करेंगे। तो संगत जी, अ, मैं गुरुजी से जुड़ी थी जुलाई 2018 में। अगर आप, आप लोगों में से अगर किसी ने कोई सत्संग सुन रखे होंगे, विच इज़ वेरी लाइकली, तो भी ये मानो कि गुरुजी फिर भी ब्लेस कर रहे हैं, क्योंकि गुरुजी कहते हैं कोई सत्संग कितनी भी बार सुनने को मिले या सुनवाया जाए तो वो गुरुजी के हुक्म से, गुरुजी की मर्जी से होता है, क्योंकि डेट अलग होती है, टाइम अलग होता है, समा अलग होता है, माहौल अलग होते हैं, सुनने वाले अलग होते हैं, तो वाइब्स अलग होती है। तो गुरुजी अगर एक ही सत्संग आपको दोबारा दोबारा बार बार सुनवा रहे हैं तो उसमें भी ब्लेसिंग्स हैं। तो मैं जुलाई 2018 में संगत जी गुरुजी से जुड़ी थी और मुझे गुरुजी से जोड़ने वाली मेरी एल्डर सिस्टर मंजू आंटी थी। गुरुजी उनको बहुत ब्लेस करें। तो संगत जी, जब मैं गुरुजी से जुड़ी ना, मैंने शायद पिछली बार आपको बताया था, मुझे अपनी सिस्टर में बहुत अच्छा चेंज दिखा था, तो मैं इससे बहुत इम्प्रेस हो गई थी। तो उन्होंने बोला गुरुजी हैं जिन्होंने मुझे इनर पीस दिए, काम दिए और मुझे किसी चीज़ से इनसिक्योरिटी नहीं, डर नहीं लगता और मुझे कोई अनसर्टेनिटी नहीं लगती, मुझे पता है लाइफ इज़ ब्यूटीफुल और गुरुजी हैं। और उन्होंने बोला कि गुरुजी मतलब इतने, उन्होंने बीच बीच में कनेक्शन प्रॉब्लम आ रहा है, तो मुझे उन्होंने बताया कि ये गुरुजी की महिमा के बारे में थोड़ा ब्रीफ में बताया उन्होंने मुझे कि गुरुजी कैसे कैसे कल्याण करते हैं, कैसे कैसे लोगों को ब्लेस किया है, तो मुझे बड़ा अच्छा लगा। अब देखो संगत जी, ये भी बाय चांस नहीं है, ये गुरुजी ने ऑलरेडी डिसाइड कर रखा होगा कि जुलाई 2018 में जब एक तरह से मेरी लाइफ का एक नया फेज शुरू होने वाला था, क्योंकि हमारी फैमिली, हम लोग यूके में परमानेंटली सेटल होने वाले थे, तो गुरुजी ने ये डिसाइड कर रखा था कि उस वक्त गुरुजी मुझे बड़े मंदिर बुलाएंगे। संगत जी फिफ्थ जुलाई को मैं बड़े मंदिर गई और जब मैं बड़े मंदिर गई तो मेरे को मंजू आंटी ने बताया था कि यहाँ गुरुजी की प्रेजेंस फील होती है और गुरुजी से कनेक्शन होता है, वन टू वन कनेक्शन होता है। तो जब मैं गई ना बड़े मंदिर में तो मुझे बहुत अच्छा लगा, वहाँ की ब्यूटी, वहाँ की सीरेनिटी और वहाँ पे जिस डेडिकेशन से वहाँ के सेवादार सेवा कर रहे थे और इतना ब्यूटीफुल बना हुआ, इतना बड़ा, इतना साफ, मुझे वो सब कुछ बहुत ही अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा। तो मुझे जाके ना थोड़ा पीस तो लगा, सब कुछ अच्छा तो लगा, बट that's it. वो जो मंजू आंटी ने बोला था ना कि यहाँ गुरुजी की प्रेजेंस फील होती है, तो मैं ना I was looking around for that कि मुझे वैसा कुछ मतलब महसूस नहीं हो रहा था। तो संगत जी फिर ना हम चाय प्रसाद के लिए वेट कर रहे थे, तो जब मैं चाय प्रसाद के लिए वेट कर रही थी ना, वहाँ पे गुरुजी के बड़े बड़े प्यारे स्वरूप थे, उनको देख रही थी और मनी मन में कह रही थी कि गुरुजी मंजू आंटी कहती हैं कि यहाँ आपकी प्रेजेंस फील होती है, आपसे कनेक्शन होता है वन टू वन, वो क्या होता है, उनका क्या मतलब है कि आपकी प्रेजेंस फील होती है, आप यहाँ इस मंदिर को बनवा के गए, आप यहाँ इस मंदिर में हो। तो मैं ये मनी मन में गुरुजी से कह रही थी कि वो क्या होता है जो मंजू आंटी ने बोला कि आपकी प्रेजेंस फील होती है, मुझे भी बताओ वो क्या होता है। तो संगत जी ये मेरे और गुरुजी के बीच की बात थी। मेरे लेफ्ट साइड में एक स्ट्रेंजर आंटी बैठी थी, तो उन्होंने मुझे ऐसे देखा, बड़ी प्यारी सी स्माइल दी, मेरे हाथ में गुरुजी का लॉकेट स्वरूप रख दिया और मेरी मुट्ठी बंद कर दी। मैं हैरान हो गई, ऐसे कैसे हो गया। तो इमीडिएटली गुरुजी ने मेरे मन में जो क्वेरीज चल रही थी उसका जवाब दे दिया, इतना ब्यूटीफुली मुझे बता दिया कि ये है तेरे मन में जो चल रहा है, मैं पढ़ सकता हूँ, ऐसे मैं प्रेजेंस दिखाता हूँ, ऐसे मैं माइंड रीडर हूँ, ऐसे मैं लोगों के मन की बात जानता हूँ, ऐसे मैं ब्लेस करता हूँ, ऐसे मैं लोगों का फेथ बिल्ड करता हूँ, ऐसे मैं संगत को अपने साथ जोड़ता हूँ। संगत जी मुझे बड़ा अच्छा लगा वो दिन का और आज का वो दिन है और आज का दिन है। तो मैं गुरुजी से जिसे कहते हैं जुड़ गई। गुरुजी का शुक्राना जो गुरुजी ने मेरा हाथ पकड़ा, मेरा साथ पकड़ा, मेरी जिंदगी में आए या मुझे अपनी शरण में लिया। <coughs> तो संगत जी मेरा ना ऐसे करते करते फेथ जो है ना बिल्ड होता गया। तो अब मैं गुरुजी के दरबार में जब गई थी ना तो मेरी कुछ स्किन प्रॉब्लम थी, कुछ नहीं वो बहुत बड़ी स्किन प्रॉब्लम थी, मतलब उसमें ना कह लो पिगमेंटेशन, डार्क पैचेस ऐसा था कि मैं अपने आप को मिरर में देख भी नहीं सकती थी। और संगत जी इसके साथ ही जुड़ा हुआ है मेरा एक रीसेंट सत्संग भी है, मैं आपको बताती हूँ। तो मेरी स्किन पे ना बहुत पिगमेंटेशन, पैचेस, पता नहीं क्या क्या था, और मैंने इतने डॉक्टर्स को दिखाया था, डर्मेटोलॉजिस्ट को दिखाया था, उन्होंने किस, किसी ने बोला हार्मोनल इम्बैलेंस, किसी ने बोला ये, किसी ने बोला वो, बहुत कुछ करके थक गई, समझ में नहीं आया किस वजह से हो रहा था। तो जब मैं गुरुजी की शरण में गई, फिफ्थ जुलाई को गुरुजी के बड़े मंदिर गई, तो मेरे मन में ये था कि जैसे कहते हैं ना, सॉरी गुरुजी, जब हम नए नए होते हैं ना हम टेस्ट करने लग जाते हैं हमारी क्या औकात। तो मैंने कहा गुरुजी अगर वाकई आप में शक्ति है तो गुरुजी मेरे ये स्किन प्रॉब्लम ठीक कर दो, इसकी वजह से मेरा सारा कॉन्फिडेंस ही।
और संगत जी दूसरी अरदास की थी मैंने अपनी बेटी की, जो मैं उसकी डिटेल में नहीं जाऊँगी, मैं बहुत शॉर्ट में बोलूँगी। मेरी बेटी का जब मैं गुरुजी की शरण में गई तो लास्ट टू थ्री ईयर से उसका स्टडीज़ में कॉन्फिडेंस लूज हो गया था। ऐसा लगता था कोई नेगेटिविटी उसको सराउंड कर रही है, जो वो इतनी मेहनत करती है, सेम मेहनत, लेकिन उसको अंदर नहीं जा रहा था माइंड में। तो मैंने गुरुजी से कहा प्लीज़ गुरुजी मेरी बेटी को ब्लेस करो, उसका पहले वाला कॉन्फिडेंस ला दो। और मैं एक अपने फादर फादर इन लॉ के लिए भी अरदास, तीन अरदासें करी थी मैंने कि मेरे फादर इन लॉ को मेंटली एंड फिजिकली स्टेबल कर दो, हेल्दी कर दो, उनको मेंटली एंड फिजिकली ब्लेस करो। संगत जी मेरे फादर इन लॉ वर्स तो नहीं हुए हैं, स्टेबल हैं, गुरुजी का शुक्राना। मेरी बेटी का गुरुजी ने कॉन्फिडेंस वापस लौटा दिया और वो तो करते ही जा रहे हैं, इतना ब्यूटीफुली मेरी बेटी आरुषि आंटी को ब्लेस कर रहे हैं। वो खुद ही इतने सारे Satsangs हैं, तो वो आज शायद अभी गुरुजी की आज्ञा नहीं है, मुझे लगता है शायद मैंने थोड़े से पिछली बार सुनाए हैं। और संगत जी जो मेरी स्किन का मैंने बोला था ना, अब ये तीन अरदास की थी स्किन का मैं आपको बताती हूँ। और संगत जी मैंने आई थिंक लास्ट टाइम भी बताया कि ना मैंने इसके अलावा जिसे कहते हैं ना मांगना या अरदास करना, मैंने वो बड़े मंदिर में और कुछ नहीं मांगा और कोई अरदास नहीं करी। लेकिन मेरे को एक बहुत पुराना सिर दर्द होता था जिसका भी रीज़न नहीं पता चल सकता था, तो वो सिर दर्द ना मुझे, I mean वो मेरी लाइफ में था ही। हर छोटी छोटी, मतलब अगर एक्सर्शन हुई सिर दर्द, कुछ ज़्यादा खा लिया सिर दर्द, कम खा लिया सिर दर्द, नींद पूरी नहीं हुई सिर दर्द, काम ज़्यादा हो गया सिर दर्द, टेंशन है सिर दर्द, हर छोटी छोटी सी बात में बेकार का सिर दर्द होता था। और मेरी फैमिली कहती थी सिर दर्द, मैं बोलती थी ना मेरा हेडेक हो रहा है, बोलते थे कब नहीं होता, तो मतलब इतना मेरा हर वक्त वो हेडेक रहता था। लेकिन मैं जब गुरुजी के मंदिर में गई, मैंने उसके बारे में मांगा नहीं, लेकिन हमारे गुरुजी है ना बिन मांगे सब कुछ जानते हैं और ब्लेस करते हैं। संगत जी उस दिन जब मन में ये तीन अरदास थी, गुरुजी ने मुझे अपनी शरण में लिया। जब मैं घर गई रात को, जब मैंने सोने की कोशिश करी, संगत जी मुझे इतना बुरा हेडेक हुआ, इतना सीवियर और वर्स्ट एवर हेडेक हुआ, बहुत बुरा हेडेक हुआ, उतना हेडेक मुझे पहले कभी नहीं हुआ। तो ना वो मैं नई नई जुड़ी थी, मन में थोड़ा सा वो भी आ गया, थोड़ा सा डाउट जैसा, सॉरी गुरुजी कि आज ही मैं बड़े मंदिर गई हूँ, ये अच्छा है आज मैं बड़े मंदिर गई हूँ और आज इतना बुरा सिर दर्द हो रहा है। संगत जी मैं एक सेकंड भी नहीं सो सकी, इतना मुझे लग रहा था मैं अपना सिर फोड़ दूं। तो मेरे हस्बैंड ने बोला अभी सोने की कोशिश करो, मॉर्निंग में उठेंगे तो एमआरआई करवाएंगे, तो कुछ सीरियस लग रहा है। संगत जी किसी तरह से रात काटी। जब मैं मॉर्निंग में उठी ना, जब मेरे हस्बैंड पवन अंकल ने पूछा तो मैं अपॉइंटमेंट करवाऊं, तो मैंने कहा नहीं, मेरा सिर दर्द बिल्कुल ठीक है, नॉट ओनली दैट मुझे इतना लाइट हेडेड लग रहा है, इतना लाइट और इतना अच्छा लग रहा है, तो अभी तो नहीं जाते, अगर फिर कभी सिर दर्द हुआ तो फिर लेंगे अपॉइंटमेंट। तो संगत जी मैं हैरान हो गई, मतलब उस दिन मुझे ये तो नहीं पता था कि आगे के लिए गुरुजी ने सिर दर्द ठीक कर दिया है, लेकिन उस दिन जो मुझे लाइट हेडेडनेस लगी ना, ऐसा लगा कि सिर में से कोई बहुत भारी चीज़ चली गई है, तो वो मुझे बहुत अच्छा लगा।
उसके बाद जैसे जैसे टाइम बीता गया, आज की डेट है, देखो कितना टाइम हो गया, थ्री इयर्स हो गए, मुझे फिर से वो सिर दर्द नहीं हुआ जो मेरी लाइफ में that was a part and parcel of my life, बहुत कंसिस्टेंट रहता था। मुझे वैसा सिर दर्द अब कभी नहीं होता गुरुजी की शरण में आने के बाद। तो गुरुजी का बड़ा शुक्राना, मेरी तीनों अरदास एक तरह से पूरी कर दी। गुरुजी आप सब लोगों की भी अरदास पूरी करें अगर वो आपके लिए अच्छी हैं। तो गुरुजी का बड़ा शुक्राना, मेरी तीनों अरदास का इतना ब्यूटीफुली जवाब दिया। तो संगत जी उसके बाद फिर हम जब यूके आए ना, मैं कुछ चीज़ें बहुत शॉर्ट में बताऊंगी क्योंकि मुझे या शायद गुरुजी ऐसा सुनवाना चाहते हैं और मुझे लगता है आप लोगों ने सुन रखा होगा। तो जैसे ये गुरुजी ने मेरी अरदास पूरी करी, फिर मैंने मैंने आपको स्किन का बताया था ना, जो मेरी अरदास थी वो गुरुजी ने कैसे पूरी करी। संगत जी मेरी उसी इंडिया स्टे में, मैं खाली टेन डेज के लिए थी इंडिया में, उसी स्टे में मुझे पता चला कि गुरुजी कॉपर लोटा ब्लेस करते हैं और उस लोटा ब्लेस्ड लोटे का जल प्रसाद पीने से काफ़ी बीमारियां दूर होती हैं, लेकिन वो टर्मिनली इल डिजीज़ के लिए होता है। तो मतलब जो ऐसी डिजीजेज होती हैं जो they are beyond treatment. तो लेकिन मैंने सोचा कि मेरी स्किन की वजह से मुझे इतना प्रॉब्लम हो रही है, मैं वो ब्लेस वो लोटा ले गई तो गुरुजी ने ब्लेस कर दिया। शुक्राना गुरुजी का कि मुझे पहले ही बार गुरुजी ने लोटा भी ब्लेस कर दिया। उसके बाद उस मुझे जैसा बताया गया था कि उसमें आप जल रखो और गुरुजी के स्वरूप के सामने रात को रखो और मॉर्निंग में उठ के उसका जो टू थर्ड जल प्रसाद है वो पी लो उठते ही, और वन थर्ड जो है नहाने वाले पानी में मिला के उससे नहाओ। तो संगत जी मैंने वैसा शुरू किया और मैं करती तो आज तक हूँ, लेकिन हार्डली सेवन या टेन डेज हुए होंगे गुरुजी, मतलब संगत जी आप बिलीव नहीं करोगे, सेवन या टेन डेज हुए होंगे मुझे उस ब्लेस्ड लोटा से जल प्रसाद पीते हुए कि मेरी वो स्किन प्रॉब्लम बिल्कुल ठीक हो गई, बिल्कुल सारे पैचेस चले गए, सारी पिगमेंटेशन सब कुछ ठीक हो गया। जो जिसके लिए मैं इतना इधर उधर भटक रही थी, इतना परेशान हो रही थी, गुरुजी ने सेवन डेज में ही अपने ब्लेस्ड लोटे का ब्लेस्ड जल प्रसाद पिला के इतने अच्छे से मेरी स्किन प्रॉब्लम भी ठीक कर दी। तो गुरुजी ने मेरी तीनों अरदास सुन ली, गुरुजी का बड़ा शुक्राना। तो गुरुजी आप सब लोगों की भी सारी ख्वाहिशें पूरी करें अगर वो आपके लिए अच्छी हैं। संगत जी अगर आप गुरुजी से कोई अरदास मांगते हो ना, तो उसका अगर वो फुलफिल नहीं होती है तो ऐसा कभी मत समझो कि गुरुजी आपसे नाराज़ हैं या गुरुजी आपको प्यार नहीं करते या गुरुजी आपकी सुन नहीं रहे हैं। उसके सिर्फ दो ही मतलब है, या तो वो चीज़ आपके लिए ठीक नहीं है, गुरुजी ऐसी कोई चीज़ आपको नहीं देंगे जो आपके लिए अच्छी नहीं है, या या वो टाइमिंग ठीक नहीं है। Guruji is the master planner, उनकी टाइमिंग पे बिलीव करो। गुरुजी की बेस्ट बात तो उनकी टाइमिंग ही है, वो अपनी टाइमिंग के हिसाब से आपको ब्लेस करते हैं। सेम अरदास में भी वन ईयर के बाद आपको ब्लेस करेंगे और आपको रियलाइज भी करवा देंगे टाइमिंग यही बेस्ट है।
तो संगत जी, गुरु जी का बड़ा शुक्राना। ऐसे गुरु जी ने ये तो दो तीन मैंने आपको बताया और उसके बाद गुरु जी की ब्लेसिंग्स इतनी मिलती गई। मेरी जॉब का एक सत्संग है, मैं आगे किसी सैटरडे में जब गुरु जी सुनवाएंगे सुनाऊंगी। तो मेरी जॉब में भी संगत जी ऐसा हो सकता है कि तीन दिन में वर्ल्ड क्लास कंपनी में घर के इतने पास मेरा ड्रीम रोल मिले, ऐसा हो सकता है क्या? लेकिन गुरु जी की शरण में आप हो तो सब कुछ हो सकता है। तो गुरु जी का बड़ा शुक्राना, इतना ब्यूटीफुली मुझे जॉब से ब्लेस किया। उस जॉब में गुरु जी ने मुझे इंटरव्यू के क्वेश्चंस तक बता दिए टेलीपैथी से। मैं हैरान हो गई। वो सत्संग में जब गुरुजी की मौज होगी सुनाऊंगी। तो गुरुजी ने जॉब से ब्लेस किया, गुरुजी का बड़ा शुक्राना। आरुषि आंटी का कॉन्फिडेंस वाप-, वापस आ गया, उसका, उसको इतनी ब्यूटीफुल कंपनीज में इंटर्नशिप करवाई, उसकी रिसेंटली जॉब भी लगवा दी, गुरुजी का शुक्राना। और संगत जी ऐसे करते करते ना ब्लेसिंग्स तो गुरुजी देते ही गए, ब्लेस करते ही गए। तो क्या मैंने पिछली बार शायद बताया था संगत जी, जो फिफ्थ जुलाई को जब मैं गुरुजी के बड़े मंदिर में गई थी, उसके बाद सेवन जुलाई को गुरुजी के बर्थडे पे भी गुरुजी की ब्लेसिंग्स ली, गुरुजी को बर्थडे विश किया। तो वही मेरे टेन डेज के स्टे में I think four five days Guruji ने बड़े मंदिर बुलाया, बड़ा शुक्राना गुरुजी का। उसके बाद हमें दुबई से आते हुए यूके आना था, वो हमारा दुबई में लास्ट स्टे था क्योंकि हम दुबई का वीज़ा कैंसिल कर चुके थे। संगत जी हम लोग फोर्टीन ईयर्स दुबई में रहे थे। तो मैं गुरुजी से जब जुड़ गई ना, ये थर्सडे का टाइम था, सैटरडे मॉर्निंग मेरी फ्लाइट थी। थर्सडे के टाइम पे मैं बहुत मतलब इमोशनल हो रही थी और मेरी बेटी भी थोड़ा सेंटी हो रही थी। क्यों? क्योंकि हम लोग फोर्टीन ईयर्स दुबई में रहे और मैं गुरुजी को मिस कर रही थी कि काश कि गुरुजी आपका गुरु परिवार दुबई में भी हो, कोई बड़े मंदिर जैसा दुबई में भी हो, संगत दुबई में भी हो। काश कि जो लास्ट के मेरे एक दो दिन है जो मैं दुबई को बाय बाय करके यूके में नई लाइफ सेटल करने जा रही हूँ, काश कि मुझे दुबई में भी आपका सत्संग अटेंड करके आपकी ब्लेसिंग्स लेने को मिल जाए। तो संगत जी वो दुबई को छोड़ने की और गुरुजी को मिस करने की जो फीलिंग थी ना, उसकी वजह से मैं बहुत उदास थी। तो इतने में मैंने गूगल किया गुरुजी दुबई, तो वहाँ पता चला कि वहाँ पे दुबई में तो गुरुजी का बड़ा डेडिकेटेड बहुत बड़ा गुरु परिवार है और हर वीक फ्राइडे को वीकली सत्संग होता है समाना होटल में। अब तो फिजिकली कम होते होंगे, बंद हो गए, लेकिन होता था वंस इन अ वीक उनका जो वीकली सत्संग है फ्राइडे को समाना होटल में होता था। गुरुजी की टाइमिंग देखो, थर्सडे को मेरे मन में ये आया, सैटरडे की फ्लाइट है और फ्राइडे को वीकली सत्संग होता है। तो मुझे सोनिया विज आंटी के बारे में गुरुजी ने दिखाया, मैंने सोनिया विज आंटी को कांटेक्ट किया, उन्होंने कहा मोस्ट welcome आ जाओ। तो फ्राइडे को मैं, मेरी बेटी और मेरे पवन अंकल, मेरे हस्बैंड, हम तीनों समाना होटल में गए। बहुत ही अच्छा लगा गुरुजी का सत्संग अटेंड करके। तो जिसे कहते हैं ना, जाते जाते भी मैं गुरुजी के सत्संग की ब्लेसिंग ले पाई, वो खुशी थी। और वो मतलब गुरुजी से कनेक्शन वाले खुशी वाले आंसू भी थे और दुबई छोड़ने का थोड़ा सा आंसू थे। तो ना मैं रोए जा रही थी। जब सत्संग फिनिश हुआ ना, तो मैंने देखा वहाँ पे एक आंटी ना कुछ दे रही हैं, तो मैंने गेस किया सोनिया विज आंटी हैं। तो मैं उनके पास चली गई, तब भी मैं रो ही रही थी। तो मैं मैंने कहा आंटी देखो जाते जाते भी गुरुजी ने ब्लेस कर दिया, मेरा लास्ट डे है, कल मेरी फ्लाइट है, मैं चाहती हूँ गुरुजी मेरे साथ चलें, यूके में भी हमारी लाइफ इतनी अच्छी सेटल करें, दुबई में हमारा बड़ा अच्छा स्टे रहा।
संगत जी, मैं ये कहती जा रही थी और रोती जा रही थी। इतने में सोनिया विज आंटी ने बोला कि आप अभी रुको, उन्होंने वो जिनको अटेंड कर रही थी ना उनको किया। फिर उन्होंने मुझे गुरुजी का मीडियम साइज स्वरूप दिया, ब्रेसलेट स्वरूप, गुरुजी के चरण कमल भी दिए। तो जब मेरे पास गुरु, मेरे हाथ में गुरुजी के चरण कमल आए ना, मुझे बहुत अच्छा लगा। ऐसे लगा कि जैसे मैं कह रही थी ना गुरुजी मेरे साथ चलें और यूके में भी हमारी लाइफ अच्छे से सेटल कर दें, तो गुरुजी तो गुरुजी चरण कमल के थ्रू हमारे साथ चलेंगे। तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि देखो चरण कमल मिल गए, इसका मतलब गुरुजी हमारे साथ चलेंगे और वाकई यूके में भी हमारी लाइफ गुरुजी ब्लेस करेंगे। तो वो लेके हम लोग यूके आ गए। और संगत जी, जैसा कि मैंने पिछली बार बताया था, जब हम यूके आए ना तो हमारा यहाँ पे एक फ्रिज था जो पहले बहुत वियर्ड सी स्कैरी सी आवाज़ करता था। जब हम यहाँ पे डेढ़ साल टेम्परेरीली रहते थे ना तो वो फ्रिज वो फंक्शनल था, लेकिन उसमें से ना कोई जानवर की ऐसे स्कैरी सी आवाज़ आती थी। मेरे हस्बैंड पवन अंकल ने बहुत देखने की कोशिश करी, पता ही नहीं चला कहाँ से आ रही है। तो हमने गेस किया कि हम टॉप फ्लोर पर रहते हैं, यहाँ ठंड बहुत होती है तो ऊपर ऐसा वहाँ से कोई एनिमल की आवाज़ आती होगी। तो संगत जी, we got use to that और वो आवाज़ की आदत सी हो गई, लेकिन वो फ्रिज अदरवाइज फंक्शनल था, परफेक्टली फंक्शनल था। अब जब जुलाई में गुरुजी से जुड़ी तो छुट्टियों पे जाने से पहले पावर स्विच ऑफ की उसकी। जब गुरुजी से जुड़ चुकी, गुरुजी के चरण कमल लेके इस घर में घुसे, मन में यही अरदास थी, गुरुजी पॉजिटिविटी पॉजिटिविटी देना, प्रॉस्पेरिटी देना, हमारे अंग संग रहना, ब्लेस करो, लाइफ अच्छी कर दो। ये अरदास करते हुए गुरुजी के चरण कमल के साथ गुरुजी इस घर में आए। तो संगत जी, सबसे पहले जब मैंने फ्रिज ऑन किया ना, वो फ्रिज चला ही नहीं। तो मैं बड़ा हैरान हो गई, चलता चलता मतलब पीछे से पावर ऑफ ही करके गए थे ना, अदरवाइज तो चल ही रहा था। ये ऐसे अच्छा खासा फ्रिज कैसे ख़राब हो गया। अगेन I am sorry गुरुजी, उस वक्त पता नहीं था, नए नए जुड़े थे। मैंने कहा मैं गुरुजी से अरदास कर रही हूँ कि लाइफ अच्छे से सेटल कर दो, सब अच्छे कर दो, ये तो फ्रिज जैसी चीज़ ही ख़राब हो गई। जब आप छुट्टियों से आओ तो फ्रिज जैसी ख़राब हो जाए तो कैसा लगता है। तो सॉरी गुरुजी, मैंने ऐसे डाउट किया, मुझे नहीं मालूम था कि आपके ब्लेस करने के तरीके निराले हैं, अमेजिंग है। मुझे संगत जी पता नहीं चला कि वो हमारा फ्रिज क्यों ख़राब हुआ, और तब तक मैं भूल भी चुकी थी कि उसमें से वो वियर्ड डरावनी सी आवाज़ आती थी। तो नया फ्रिज तो आ गया पाँच छः दिन में, इनकन्वीनियंस हुई, वो नया फ्रिज आया, उसमें से आवाज़ तो आनी और नहीं आती थी और परफेक्टली ऑल राइट था। तब तक भी स्ट्राइक नहीं हुआ या गुरुजी ने रियलाइज़ नहीं करवाया वो क्या हुआ। तो फोर फाइव मंथ्स के बाद मेरी बेटी को इंटर्नशिप के लिए कहीं दूसरी सिटी में सेटल करने के लिए मेरे हस्बैंड गए। तो जब वो आए ना तो मैंने उनको बोला कि आपकी इतनी ट्रैवलिंग जॉब है, अभी तक तो आरुषि थी मेरे साथ, अब आरुषि फोर फाइव मंथ्स के लिए वहाँ रहेगी इंटर्नशिप के लिए, तो आप थोड़ा टाइम के लिए अपनी ट्रैवलिंग बंद कर देना, नहीं तो मैं यहाँ पे अकेली हो जाऊंगी। संगत जी उस वक्त ना मेरे मुंह से क्या निकला, मैंने कहा बाहर एक पेपर की भी आवाज़ आती है ना, मुझे डर लगता है अगर मैं अकेले होती हूँ, शुक्र है वो पुराना फ्रिज नहीं है जिसमें से इतनी भयंकर आवाज़ें आती थी। तो संगत जी वो नेचुरल फ्लो में मैं बोल गई कि शुक्र है वो पुराना फ्रिज नहीं है जिसमें से आवाज़ आती थी। ऑल this while मैं भूल चुकी थी कि उस पुराने फ्रिज में से वो आवाज़ आती थी। तो वो मेरे मुंह से निकला। और ना मैं अभी उन दिनों रिसेंटली गुरुजी ने मेरे को अपने वचनों में सुनवा पढ़वाया था और बहुत पुरानी संगत के थ्रू भी सुनवाया था। <clears throat> कि जब गुरुजी आपकी लाइफ में आते हैं तो गुरुजी आपकी लाइफ से सारी नेगेटिविटी हटाते हैं, सारे नेगेटिव लोगों को हटाते हैं। ऐसी कोई भी चीज़ अगर आपके घर में है जो नेगेटिविटी प्रोड्यूसर है, गुरुजी उसको फिकवा देंगे। तो जैसे अगर मैंने एक सत्संग सुना था, उसमें गुरुजी ने किसी के थ्रू या टेलीपैथी से किसी आंटी को बोला अलमारी सुट दे, वो अलमारी से नेगेटिविटी आती थी। तो अगर कभी आप अपनी लाइफ में किसी पंडित तांत्रिक के पास गए थे, उसने कोई तावीज़ दिया था, तो गुरुजी की शरण में आने के बाद गुरुजी वो आपकी तावीज़ वगैरह आपके घर से फिकवा देंगे। क्यों? क्योंकि गुरुजी कोई भी चीज़ जो गुरुजी और गुरुजी की ब्लेसिंग्स, गुरुजी की ब्लेसिंग्स और आपके बीच में कोई भी चीज़ अगर हर्डल की तरह होती है ना, तो गुरुजी उसको आपकी लाइफ से हटवा देते हैं, फिकवा देते हैं, किसी भी तरह की नेगेटिविटी को फिकवा देते हैं। तो उस दिन मुझे पता चला फोर फाइव मंथ्स के बाद कि वो फ्रिज, उसमें से जो आवाज़ आती थी वो नेगेटिविटी देता था फ्रिज, वो fridge was the source of negativity. इसलिए जिस दिन गुरुजी अपने चरण कमल के जरिए इस घर में आए, मेरी अरदास थी कि गुरुजी हमारी लाइफ अच्छे से यूके में सेटल कर दो। गुरुजी ने वाकई ही सबसे पहले उस फ्रिज को ख़राब करके हमारे घर से फिकवाया, क्योंकि वो नेगेटिविटी देता था। आप सोचो फ्रिज में से डरावनी सी जानवर की आवाज़ आना तो नेगेटिविटी होती होगी ना। तो गुरुजी का बड़ा शुक्राना, जैसे गुरुजी ने मेरी लाइफ से नेगेटिविटी हटाई, आप सब लोगों की लाइफ में भी पॉजिटिविटी भरते, हर तरह की नेगेटिविटी निकाले। तो संगत जी <clears throat> ऐसे करते करते गुरुजी की ब्लेसिंग्स बढ़ती गई, शुक्राना गुरुजी का। यहाँ पे सत्संग होते थे वीकेंड पे, तो यहाँ पे गुरु परिवार में को ले जाता था, क्योंकि हम नए नए जुड़े थे, ड्राइविंग लाइसेंस नहीं था, तो हम सत्संग में जाते थे, बड़ा अच्छा लगता था सत्संग देख के। तो ना मन में ना एक ख्वाहिश आने लग गई, क्योंकि सत्संग का सारा फॉर्मेट और सारा डिसिप्लिन मुझे समझ में आ गया, गुरुजी की ब्लेसिंग्स मिलने लग गई। तो मन में ना एक ख्वाहिश आई कि मुझे भी अपने घर पे सत्संग करना चाहिए। लेकिन ना उसके साथ ही मन में ये एक अनसर्टेनिटी सी आ गई, क्या मैं कर पाऊंगी? तो मन तो है, तो मैंने कहा गुरुजी कि और इज़ it too early? तो मैंने कहा गुरुजी मेरा भी बड़ा मन है कि घर पे सत्संग रखूं, तो आपकी आज्ञा है गुरुजी या आपको लगता है बहुत जल्दी है? गुरुजी अगर आपकी आज्ञा है तो मुझे कोई हिंट दो। तो संगत जी मन में फर्स्ट सत्संग की ख्वाहिश आई, ऐसे बोला। उसके कुछ महीनों के बाद ना न्यू ईयर का सत्संग था। यहाँ के गुरु परिवार के जो कोऑर्डिनेटर हमारे एल्डरली सुनंदन अंकल हैं, गुरु जी उनको बहुत ब्लेस करें, उनके यहाँ न्यू ईयर का सत्संग था। अब संगत जी एक अलका आंटी हैं जो किसी और सिटी में रहती हैं, मैं उनको कभी मिली नहीं थी। मैं देखती थी अंकल उन आंटी से बात करते थे तो मुझे मन से ऐसा लगता था, वो देखो ये फीलिंग भी गुरु जी देते होंगे, देते थे। तो मेरे मन में मुझे ऐसा लगता था कि ये अलका आंटी से मेरी बहुत निभेगी, मुझे इनसे मिलना चाहिए। तो मैंने अंकल को बोला, अंकल मेरा बड़ा मन करता है अलका आंटी से मिलने को। मैं उनसे मिली नहीं थी और मैंने कभी फ़ोन पे भी बात नहीं की थी, बस मैं अंकल को अलका आंटी से फ़ोन पे बात करते हुए सुनती थी। तो अब देखो वो भी कहाँ, मैं स्पीकर फ़ोन पे तो वो बात करते नहीं थे, बस उन दोनों की कॉन्वर्सेशन की वाइब्स आती होंगी। मेरे मन में ये ख्वाहिश जागती थी कि मुझे अलका आंटी से मिलना चाहिए, मेरी इनसे बहुत बनेगी।
तो संगत जी न्यू ईयर सत्संग में अंकल ने अलका आंटी को अपने यहाँ इनवाइट किया, तो मुझे और अलका आंटी को इंट्रोड्यूस करवाया। तो मुझे बहुत अच्छा लगा उनसे मिलके और वाकई गुरुजी गुरु परिवार में आपको इतने अच्छा गुरु परिवार बना के गए हैं गुरुजी, वो मेरी सोल सिस्टर की तरह है, मुझे उनसे मिल के बात करके बहुत अच्छा लगता है। तो वो जो मन में ख्वाहिश थी ना कि मेरी इनसे अच्छी निभेगी, वो वाकई सही थी, ये सब गुरुजी कर रहे थे। तो मुझे बड़ा अच्छा लगा उनसे मिलके। तो उन्होंने ना मेरा जॉब वाला सत्संग सुन रखा था, तो उन्होंने पता है क्या बोला, Madhu you should do a satsang at your home, आपको अपने घर में सत्संग करना चाहिए, गुरुजी ने आपको जॉब से ब्लेस किया है। तो मैं बड़ी खुश हो गई कि अंदर से एकदम से आया कि जिस चीज़ की, जिस हिंट की मैं वेट कर रही थी ना, वो हिंट, वो इंडिकेशन गुरु परिवार एक संगत के थ्रू मिल गया मुझे। तो मुझे बड़ी स्ट्रॉन्ग फीलिंग आई कि अब तो मुझे सत्संग करवाना ही चाहिए घर पे। तो संगत जी जब मैं घर पे आई ना, तो मैंने अपने हस्बैंड पवन अंकल को बोला, मैंने कहा जिस हिंट के, जिस इंडिकेशन की मैं वेट कर रही थी ना, वो मुझे लगता है आज मिल गया है, ऐसे ऐसे अलका आंटी ने बोला। तो ना घर पे फर्स्ट सत्संग करवाना है, लेकिन मुझे लग रहा है कि हम कर पा, मैं कर पाऊंगी या नहीं, क्योंकि मेरे पास तो सत्संग का सामान ही नहीं है, मेरे पास तो आरती की थाली नहीं है। संगत जी गौर करना, मेरे मुंह से आरती की थाली क्यों निकला? तो आप देखो, मैंने अंकल को, पवन अंकल को बोला कि मैं कर भी पाऊंगी या नहीं, ये सत्संग का सामान ही नहीं है, मेरे पास आरती की थाली नहीं है। अच्छा, उसके बाद मैं एवरीडे मॉर्निंग जॉब पे जाते हुए ना, रास्ते में मैं अपनी मम्मी से बात करती थी, तो मैंने अपनी मम्मी को भी सेम चीज़ रिपीट करी कि हमारे यहाँ सत्संग करना है, गुरुजी का इंडिकेशन मिल गया है, लेकिन मेरे पास तो सत्संग का सामान ही नहीं है, मेरे पास तो आरती की थाली नहीं है। तो दो लोग हो गए। अच्छा, अपनी बेटी आरुषि आंटी को भी बोला, तीन लोग हो गए। अपने सिस्टर मंजू आंटी को बोला, चार, इन चार लोगों को बोला। उसके बाद मतलब गुरुजी ने देख लिया कि इसने आरती की थाली की रट लगा रखी है। उसके बाद संगत जी क्या हुआ, हमारे यहाँ एक जॉय आंटी है, गुरुजी उनको भी बहुत ब्लेस करें, उन्होंने ना यहाँ कहीं सत्संग रखा था गुरुजी का बाहर। तो जिस दिन उनके यहाँ सत्संग था उससे एक दिन पहले सुनंदन अंकल हमारे यहाँ आए। तो मैंने सुनंदन अंकल को भी सेम बात बोली, मैंने कहा अंकल मैं जिस इंडिकेशन की वेट कर रही थी ना, वो इंडिकेशन मिल गया, मुझे अपने घर पे सत्संग करना है, बड़ा मन है, लेकिन मेरे पास सत्संग का सामान नहीं है, मेरे पास तो आरती की थाली नहीं है। तो अंकल ने कहा इसमें कौन सी बड़ी बात है, वो कोई ज़रूरी थोड़ी ना आपको बड़ी एक्सक्लूसिव थाली करनी है, कोई भी साफ सी थाली ले लो, कोई स्पेशल ज़रूरी थोड़ी ना कोई स्पेशल की आरती, स्पेशल आरती की थाली हो। तो मैंने कहा अंकल वो बात तो है, लेकिन फिर भी। तो गुरुजी को समझ में आ गया कि इसने आरती की थाली की रट लगा रखी है। संगत जी अब मैंने आपको बोला ना, चार तो मेरे फैमिली मेंबर्स थे, वो उन लोगों ने तो बताया ना, उनके पास तो जॉय आंटी का नंबर ही नहीं था, और इधर सुनंदन अंकल थे, ये बात तो बताने वाली भी नहीं है, किसी ने भी जॉय आंटी को कुछ नहीं बोला। नेक्स्ट डे जॉय आंटी का सत्संग था। जब जॉय आंटी का सत्संग हो गया ना, ऐसे गुरुजी के स्वरूप के सामने वो खड़ी थी और अचानक से उन्होंने पीछे मुड़ के देखा और वो कहती है, मधुदी can you take this आरती की थाली टू your home. तो मैं हैरान हो गई, अचानक से यह आरती की थाली मुझे ले जाने को कह रही हैं।
तो पहले तो मुझे लगा कि इनको किसी ने बताया होगा, लेकिन मैंने, मैं भागी भागी गई, मैंने कहा आप ऐसा क्यों बोल रहे हो? कहती है बस मन में आया। मैंने कहा आपको किसी ने कुछ बोला? कहती नहीं बस मन में आया, और मुझे पता था किसी ने ये बात बोलने वाली थी नहीं। तो मैं हैरान हो गई, कहती है बस मन में आया। मतलब ऐसे कैसे यार, मेरी मतलब आरती की थाली ही नहीं है, ये मैंने रट लगा रखी थी। और गुरुजी ने कितना ब्यूटीफुली अपने सत्संग में, अपने संगत के थ्रू मुझे आरती की थाली दी। और संगत जी मैं बहुत खुश हुई। और मैं जब घर पे आई ना, उस आरती की थाली में सत्संग की जोत चल रही थी। मैं सत्संग की जलती हुई जोत आरती की थाली में लेके जब इस घर में घुसी ना, मुझे इतना अच्छा लगा, इतना हेवनली प्लेजर मिला, मैं आपको बता नहीं सकती। मतलब जो चीज़ मैं गुरुजी को पता थी, मैंने चार पांच लोगों को बोली, लेकिन इन्होंने तो जॉय आंटी को बोली नहीं। कैसे गुरुजी ने आरती की थाली से ब्लेस कर दिया। तो मुझे बड़ा अच्छा लगा, गुरुजी का बड़ा शुक्राना। तो सत्संग तो फिर होना ही था, तो हमारे यहाँ सत्संग हुआ। अब संगत जी फर्स्ट सत्संग हुआ, सेकंड हुआ, थर्ड हुआ। अब सत्संग होते गए तो बड़ा अच्छा लगा, गुरुजी का बड़ा शुक्राना। यहाँ पे गुरुजी सत्संग करवाते थे। अब मैं इससे पहले एक बात आपको और बताना चाहती हूँ संगत जी, जब हम यहाँ पे सत्संग्स में जाते थे ना, वीकेंड सत्संग्स में, तो मैं और मेरी बेटी आरुषि आंटी, हम दोनों तो जाते थे। अब मेरे हस्बैंड पवन अंकल वैसे तो ट्रैवल करते रहते हैं, लेकिन जब जब यहाँ होते थे ना, तो उनको सत्संग में तो ना वो बहुत कम बोलते हैं और वो बिल्कुल भी नाराज़ नहीं होते, बिल्कुल भी गुस्सा नहीं करते। उन्होंने ना बड़े प्यार से बोल दिया ऐसे, इसका मतलब नहीं मधु मैं हाथ जोड़ता हूँ, आप चले जाओ। तो वो कभी भी ऐसे गुस्से से तो बोलते ही नहीं, उन्होंने हाथ जोड़ दिया। तो जब उन्होंने ऐसा किया ना, मैंने एक बार उनको दूसरी बार सत्संग पे जाते हुए पूछा, फिर उन्होंने सेम किया। मैंने मन में कहा, मैंने कहा गुरुजी कभी पवन अंकल भी हमारे साथ सत्संग चलेंगे? मेरा बड़ा मन है कि पवन अंकल भी सत्संग चले, हम तीनों के तीनों आपके सत्संग में आए और पवन अंकल भी आपसे जुड़ जाएं, आप उनको भी अपनी शरण में लो, उनको भी ब्लेस करो। गुरुजी कभी ऐसा भी होगा? तो संगत जी गुरुजी ने वो भी कितना ब्यूटीफुली वो भी ब्लेस किया, आप सुनो। तो अब क्या हुआ, दो तीन सत्संग हो गए, तो मन में ये अरदास थी कि कभी पवन अंकल भी हमारे साथ चलेंगे। तो एक बार क्या हुआ, मैंने आपको बताया ना सुनंदन अंकल, वही सुनंदन अंकल का न्यू ईयर सत्संग, I think हाँ ये वही वाला सत्संग था जो मैंने अभी बताया ना, उसके लिए सुनंदन अंकल ने पवन अंकल को इनवाइट किया। अब संगत जी क्योंकि पवन अंकल ट्रैवल करते रहते हैं ना, तो सुनंदन अंकल से हमें बहुत सपोर्ट मिलता है, सारे गुरु परिवार से ही मिलता है। तो ना मैं पवन अंकल को बताती थी तो उनके मन में सुनंदन अंकल के लिए बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट थी कि he is like a local guardian, he is, I mean उनके मन में बहुत रिस्पेक्ट थी और है सुनंदन अंकल के लिए। तो हालांकि वो गुरुजी से भी जुड़े नहीं हुए थे, क्योंकि इनविटेशन सुनंदन अंकल से आया है तो उन्होंने कहा कि मैं मना नहीं कर सकता, तो उन्होंने कहा ज़रूर आऊँगा। लेकिन ये सब गुरुजी की लीला होती, गुरुजी के तरीके होते हैं।
कहने को तो सुनंदन अंकल ने इनविटेशन दिया, इसलिए मैं मना नहीं कर सकता, जाऊँगा, लेकिन गुरुजी ने किसी ज़रिया से तो बुलाना ही था ना, तो पवन अंकल इसलिए गए। तो मैंने मनी मन में कहा, मैंने कहा गुरुजी देखो ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक यहाँ सत्संग है तो मैं जाऊँगा, बी क्या नहीं। मैंने कहा गुरुजी आप इनको ना प्रॉपरली परमानेंटली अपने से जोड़ लो, किसी के यहाँ भी सत्संग हो, सत्संग जिसके यहाँ भी होता है वो गुरुजी का दरबार बन जाता है। होस्ट कौन है वो मैटर नहीं करना चाहिए। जब भी सत्संग है वो गुरुजी का दरबार है, गुरुजी करा रहे हैं, तो किसके यहाँ हो रहा है हमें वो कभी भी नहीं सोचना चाहिए। तो मैंने कहा गुरुजी प्लीज़ ऐसे जोड़ो इनको, माफ़ कर देना इनको अभी नहीं शायद पता, जिसके यहाँ भी सत्संग हो ये चला करें, आप इनको अपने से जोड़ लो। तो संगत जी वो न्यू ईयर सत्संग में पवन अंकल गए, तो जब वो गए उन्होंने सब देखा कि कैसे सेवा होती है, कैसे सत्संग शेयर किए जाते हैं। तो जब वो घर आए ना, जब मैंने उनको वो अलका आंटी वाली बात बताई तो मैंने साथ ही उनसे पूछा बाय the way आपको कैसा लगा? तो उन्होंने बोला हाँ ठीक था। तो बस इतना ही बोला उन्होंने, वो ज़्यादा वैसे बोलते ही नहीं है। तो मुझे लगा चलो मतलब इनकी जर्नी स्टार्ट हो गई है, मुझे ये दिख गया। उसके नेक्स्ट डे उन्होंने दुबई जाना था। इनफैक्ट उनको दुबई पहले जाना था, लेकिन अंकल के सत्संग की वजह से उन्होंने लेट किया। ये मैं कह रही हूँ कि अंकल का सत्संग सब करवा गुरुजी रहे थे, तो गुरुजी ने उनका दुबई से होते हुए इंडिया जाना भी एक दो दिन लेट करवाया ताकि वो इस सत्संग में अटेंड कर, इस सत्संग को अटेंड करके गुरुजी से जुड़ सकें, गुरुजी की ब्लेसिंग्स ले सकें। तो संगत जी उन्होंने इमीडिएटली नेक्स्ट डे दुबई जाना था। संगत जी उनकी ना ऑफिस में एक किसी ऑडिटर के साथ मीटिंग थी। अब वो ऑडिटर के साथ बैठे हैं, डेफिनेटली वो ऑडिटर तो गुरुजी से नहीं जुड़ा होगा, गुरुजी के बारे में जानता ही नहीं है, साउथ इंडियन है। संगत जी वो ऑडिटर बैठे हैं, पवन अंकल बैठे हैं, अचानक से कॉन्वर्सेशन होती है और वो ऑडिटर अंकल कहते हैं कि doctor Madan, you know my daughter is very good at arts, कि मेरी बेटी जो है वो आर्ट्स में बहुत अच्छी है। तो मेरे हस्बैंड बोलते हैं पवन अंकल कि अच्छा मुझे दिखाओ वो क्या क्या बनाती है, क्या क्या स्केच करती है, मतलब मुझे एग्जाम्पल दिखाओ। अब सोचो वो अंकल ने, उनकी बेटी ने इतनी सारी चीज़ें ड्रॉ करी, स्केच करी, पेंट करी, उन अंकल ने खाली दो चीज़ें दिखाई। एक तो उन्होंने अपनी बाजू पे ना दिखाया, उनकी बेटी ने फादर की बाजू पे बड़ा ब्यूटीफुल ओम बनाया था। तो एक तो उन्होंने ऐसे बाजू करके दिखाई, बाजू पे ओम था, और दूसरा उन्होंने रोज़ फ्लावर दिखाया, अगर आपको दिख रहा है वो ऊपर ऊपर वो जो रोज़ फ्लावर है ना, वो उन्होंने अंकल नहीं दिया। तो एक तो वो रोज़ फ्लावर बनाया बेटी ने वो, और एक बेटी ने फादर की बाजू पे ओम। अब आप सोचो इतनी सारी ड्राइंग्स, इतनी सारी पेंटिंग्स, उसमें उन्होंने यही दो एग्जाम्पल दिखाने थे। हमें मालूम है ओम और rose, they are epitome of Guruji. Om तो गुरुजी ही हैं और रोज़ मतलब देखो ये इतनी सारी मिलियंस ऑफ थिंग्स में यही दो चीज़ें दिखानी थी उन्होंने। तो उन्होंने जब पवन अंकल को दिखाया तो पवन अंकल बड़े हैरान हो गए। तो उन्होंने इमीडिएटली मेरे को पिक्चर्स भेजी।
तो मैं भी बड़ी हैरान हो गई। तो मैंने ग्रुप में भी शेयर किया, मैंने पवन को बोला, मैंने कहा देखो आपकी जर्नी शुरू हो गई है, गुरुजी डेफिनेटली आपको ब्लेस कर रहे हैं। तो संगत जी उसके बाद पवन की जर्नी कैसे शुरू हुई है आप ये देखो। तो उसके बाद पवन अंकल इंडिया गए। अब जब इंडिया गए ना तो यहाँ पे यूके परिवार के लिए मुझे स्वरूप चाहिए थे। तो जो बड़े मंदिर के सेवादार प्रवीण अंकल हैं, गुरुजी उनको भी ब्लेस करें, उनको मैंने व्हाट्सएप पे रिक्वेस्ट भेजी थी कि गुरुजी परिवार, प्रवीण अंकल जी परिवार के लिए बड़े स्वरूप चाहिए। तो उन्होंने कहा डेफिनेटली। तो कहने को तो पवन अंकल बड़े मंदिर गए प्रवीण अंकल से स्वरूप लेने के लिए, क्योंकि मैंने मंगाए थे, लेकिन ये तो एक जरिया है, बहाना है, गुरुजी ने उन्हें अपने से जोड़ना था। तो वो गए वहाँ पे, गुरुजी ने बुलाया उनको, गए, उनको बड़ा अच्छा लगा। संगत जी वो स्वरूप लेने के बहाने से गए, के जरिए से गए, लेकिन गुरुजी ने देखो उनका कैसे कल्याण किया। मेरे हस्बैंड को ना पीठ में बहुत दर्द रहता था, बैक पे बहुत ज़्यादा दर्द रहता था, और उन्होंने हर्निया का ऑपरेशन भी करवाया था, फिर भी ठीक नहीं हुआ था। हर्निया के ऑपरेशन के बाद थोड़ा ठीक हुआ, फिर से रिवाइव हो गया। और उनको इतना ज़्यादा रहता था, बेचारे जब सोते थे ना वो दर्द के मारे कराते थे। और आप इतना ट्रैवल करते रहते यूरोपियन कंट्रीज़ में, वेस्टर्न कंट्रीज़ में, तो कुली भी नहीं होते, वो सामान भी खुद उठाते थे, तो उनको बहुत बैक में पेन रहता था। अब ना उन्होंने गुरुजी से मांगा, ना मैंने गुरुजी से मांगा बैक के बारे में। वो पहली ही विजिट में जब गुरुजी के बड़े मंदिर गए ना, तो वो फर्स्ट विजिट थी या सेकंड थर्ड विजिट थी, सॉरी मुझे ये याद नहीं है, बट फर्स्ट फ्यू विजिट्स थी। तो मैंने उनको बोला था कि जब आप बड़े मंदिर से होके आओगे ना तो मुझे फ़ोन करके बताना कि आपको स्वरूप मिले या नहीं और आपको कैसा लगा। तो जब वो गए ना बड़े मंदिर में, फर्स्ट सेकंड जो भी विजिट थी, तो उस विजिट में गए, वो अंदर गए बैठे, तो कहते हैं मधु मुझे बहुत ज़्यादा पीठ में दर्द हुआ, बहुत पीठ में दर्द हुआ। इन्होंने आगे कहीं जाना था, इन्होंने सोचा बस मैं बड़े मंदिर से बाहर जाऊँ, मैं तो सीधा घर जाता हूँ, मैं तो आगे जाने की लायक नहीं हूँ, इतना पीठ में दर्द हो रहा है। तो वो लंगर प्रसाद के लिए कहते हैं किसी तरह से मैं बैठा, बहुत ज़्यादा सीवियर पीठ में दर्द हुआ। तो कहते हैं उसके बाद हम मंदिर के बाद सीधा घर गए, और ऐसा ही करना चाहिए, बड़े मंदिर के बाद जाने भी सीधा घर ही चाहिए। जब वो घर गए तो घर जाके भी उनको होता रहा, फिर धीरे धीरे ठीक हुआ। अगले सुबह तक उनका पीठ बैक एक पूरा ठीक था और आज तक दोबारा नहीं हुआ। सोचो 2018 एंड की बात है I think ये, आज तक वो पीठ दर्द दोबारा नहीं हुआ। तो गुरुजी ने पवन अंकल का वो बैक एक भी हमेशा के लिए ठीक कर दिया, इतना ब्यूटीफुली। गुरुजी का बड़ा शुक्राना। जैसे गुरुजी ने पवन अंकल को, मुझे, हम सब लोग को हेल्थ ब्लेस करी है, ब्लेस किया, आप सब लोगों को भी गुरुजी आपकी सारी हेल्थ इश्यूज ठीक करें, बहुत परफेक्ट हेल्थ दें, बहुत ब्लेस करें। तो देखो बिना मांगे, बिना मांगे गुरुजी ने पवन अंकल का बैक एक बिल्कुल ठीक कर दिया। संगत जी इतना ही नहीं, क्या हुआ हमारे यहाँ जब फर्स्ट सत्संग होना था ना, तो हालांकि ये वाला जो स्वरूप है ना, ये वाला, ये जो स्वरूप है ना रेड एंड ब्लैक, ये सुनंदन अंकल ने हमें दिया था क्योंकि हमारे यहाँ फर्स्ट सत्संग था तो अंकल ने दिया। अब ये स्वरूप भी मुझे बड़ा प्यारा है, लेकिन मेरे मन में ख्वाहिश थी कि जब हमारे यहाँ फर्स्ट सत्संग होना तो गुरुजी के बड़े मंदिर से बड़ा स्वरूप आए। अब संगत जी आप सुनो, मैंने पवन अंकल को बोला कि आप बड़े मंदिर से स्वरूप लेके आना, मैंने प्रवीण अंकल को रिक्वेस्ट कर दी है। तो कहते ठीक है। और मैंने उनको बोला क्योंकि जो उनका रिटर्न डेट था ना उसके और हमारे फर्स्ट सत्संग के बीच में ज़्यादा गैप नहीं था, तो हमने डिसाइड किया कि आप ना स्वरूप लेके उसकी फ्रेमिंग भी इंडिया से करा के आना। एक तो इंडिया से सस्ती है और दूसरा यहाँ आने के बाद हमारे पास टाइम नहीं होगा। तो संगत जी पवन अंकल को बोला कि आप अंकल से, प्रवीण अंकल से स्वरूप लेके आना। उस विजिट में ना क्या हुआ, ये फर्स्ट सत्संग से पहले वाली जो विजिट थी, ये प्रवीण अंकल के पास गए तो प्रवीण अंकल ने बोला नहीं अंकल आप कल आना, अभी आप जाओ लंगर प्रसाद खा लो, अंदर हो आओ, कल आना। तो ठीक है जी, ये अंदर गए, लंगर प्रसाद किया और गुरुजी की ब्लेसिंग्स ली, बड़े मंदिर गए, आ गए। अच्छा अगले दिन फिर गए, अगले दिन फिर प्रवीण अंकल ने बोला नहीं सॉरी पवन अंकल आज भी नहीं है, आप कल आना। ऐसे करते करते तीन या चार बार गुरुजी ने बड़े मंदिर बुलाया पवन अंकल को। तो मैं मनी मन में बड़ा खुश हो रही थी, मैंने कहा गुरुजी वेरी गुड, चाहे आप स्वरूप के बहाने बुला रहे हो, आप बुलाए जा रहे हो, उनको ब्लेस कर रहे हो, मैं बड़ा खुश हो रही थी। अब क्या हुआ कि अब प्रवीण अंकल एक्चुअली ना वो गुड़गांव में एनुअल सत्संग था, उस उस वजह से बिजी थे। अब क्या हुआ, एक दिन जब प्रवीण अंकल ने बुलाया ना कि बोला कि कल आ जाओ, कल पक्का दूंगा, वो पक्का वाले दिन भी नहीं दिया। फिर पवन अंकल अंदर गए, लंगर प्रसाद खा के गुरुजी के दर्शन करके आ गए। लेकिन इस बार आके मुझे बोले कि मधु मैं जाता हूँ, इतनी दूर होता है, मेरा बहुत टाइम चला जाता है, अब नहीं। तो मैंने मन में सोचा कि गुरुजी के मेरे को बड़े मंदिर से स्वरूप चाहिए फर्स्ट सत्संग में। तो कहते मैं क्या करूँ, मैं तो गया था अपनी तरफ से। तो अब ये दिन था, आ, मैं आपको बताती, फ्राइडे मॉर्निंग को पवन अंकल की फ़्लाइट थी इंडिया से, दुबई से होते हुए यूके आना था उन्होंने फ्राइडे। और ये मैं वेंसडे इवनिंग को, वेंसडे इवनिंग को मैं ऑफिस से निकली तो मुझे लगा यार मैं प्रवीण अंकल से बात करती हूँ, अंकल आपने तो कहा था स्वरूप, अभी तो आ, उनके वापस आने का टाइम आ गया पवन अंकल का। तो मैंने प्रवीण अंकल से बात करी तो बेचारे वो इतने अच्छे हैं ना, जितने भी बिजी होते हैं इतने प्यार से बात करते हैं, गुरुजी के सारे सेवादार इतने डेडिकेटेड, इतने अच्छे हैं। तो मैंने उनको बोला, मैंने कहा प्रवीण अंकल स्वरूप तो मिला नहीं, अब तो पवन अंकल आने लगे हैं। तो कहते हैं उनकी फ़्लाइट कब है? मैंने कहा फ्राइडे मॉर्निंग। तो कहते हैं उनको कल भेज दो। मैंने कहा नहीं अंकल वो नहीं आएंगे, कल लास्ट डे है और जाने से एक दिन पहले तो उनको बड़े काम होते हैं। कहते हैं आप ऐसा करो, मुझे पवन अंकल का नंबर दे दो, फिर आप गुरुजी पे छोड़ दो और मेरे पे छोड़ दो, तो गुरुजी ने चाहा तो ज़रूर आपको स्वरूप मिल जाएगा, आप बस मुझे पवन अंकल का नंबर दे दो और आप चिंता मत करो। तो मैंने उनको पवन अंकल का नंबर दे दिया। उन्होंने पवन अंकल से क्या बोला, गुरुजी ने क्या बुलवाया मुझे नहीं मालूम। नेक्स्ट डे पवन अंकल उनके यहाँ चले गए, बड़े मतलब बड़े मंदिर चले गए। पवन अंकल जाने से एक दिन पहले भी बड़े मंदिर गए, गुरुजी का बड़ा शुक्राना, दर्शन किए, लंगर प्रसाद लिया और उस दिन स्वरूप मिल गया। कौन सा स्वरूप? ये वाला स्वरूप, ये।
तो संगत जी, मुझे जब पवन अंकल ने बताया ना कि स्वरूप तो मिल गया है मधु, अब तुम सोच सकते हो ना कि कल मेरी फ्लाइट है, आज स्वरूप मिला है तो फ्रेमिंग तो नहीं हो सकती। तो मैंने कहा नहीं नहीं ऐसे मत करो प्लीज़, फ्रेमिंग के बिना नहीं, आप ऐसा करो, आप ना वो स्टूडियो वाले को बोलो अर्जेंट है, फ्रेमिंग तो करनी है। तो कहते हैं मैं कोशिश करता हूँ। अब संगत जी देखो, ये सारी लीला गुरु जी रच रहे थे। अब इन्होंने स्टूडियो वाले को बोला कि ना अर्जेंट है, इसकी फ्रेमिंग कर दे, लेकिन ये नहीं बोला कि मैंने ट्रैवलिंग करनी है। उन्होंने बोला अर्जेंट है, इसकी फ्रेमिंग कर दे। अब वो स्टूडियो वाले ने सोचा कि जो प्लास्टिक फ्रेमिंग होती है ना उसमें बहुत टाइम लगता है, जो ग्लास फ्रेमिंग होती है ना वो जल्दी हो जाती है, बस एक ग्लास पीस चढ़ाना होता है। अब उसको तो पता नहीं था इन्होंने ट्रैवल करना है, तो उसने क्या किया, अर्जेंसी की वजह से गुरुजी के इस स्वरूप पे ना कांच का फ्रेम लगा दिया और उसके बाद ना रैप करके, दो तीन रैप करके अच्छे से पवन अंकल को दे दिया। तो पवन अंकल को पता ही नहीं था कै, कैसे फ्रेमिंग करी है उसने। तो पवन अंकल ने बताया फ्रेम हो गया, तो मैं बड़ी खुश हो गई। अब संगत जी वो फ्रेम्ड स्वरूप लेके, बड़े मंदिर का फ्रेम्ड स्वरूप लेके पवन अंकल दुबई से होते हुए उन्होंने इंडिया आना था और उन दिनों में ये अपना दुबई का ऑपरेशन ना वाइंड अप कर रहे थे। तो इनका सारा स्टाफ इंडिया वापस जा चुका था, खाली एक लड़का बाकी था। अब संगत जी आप ये बात सुनो ध्यान से, ये अपने ऑफिस में, जो इनका ऑफिस है ना वो उसमें वेयर हाउस भी है। अब क्योंकि ये ऑपरेशन वाइंड अप कर रहे थे ना, इनको सारा स्टॉक खाली करना था, वेयर हाउस खाली करना था, तो इनको ना सबसे ऊपर कहीं एक पैलेट था बहुत ऊंचा, उस पैलेट को रीच करना था। अब मैंने बताया ना सारा स्टाफ इंडिया जा चुका था, खाली एक लड़का था, वो भी बिजी था। तो इन्होंने क्या किया, फोकलिफ्ट पे खुद ही चढ़ गए। वो बहुत ऊंचा पैलेट था, उस पर कुछ सामान एक्सेस करना था। संगत जी जब ये फोकलिफ्ट पे चढ़े ना, ऊपर चढ़े, इम्बैलेंस हो गया, धड़ाम से नीचे गिरे, इतनी ऊंचाई से धड़ाम से नीचे गिरे गिरे और ना मतलब इतनी थर्ड, इतना जोर से आवाज आई कि पड़ोसी भी आ गए और वो लड़का भी भाग आया। तो उन्होंने ना इनको ऐसे नीचे लेटे हुए देखा, तो वो, और उन्होंने आवाज़ सुनी थी, वो फोकलिफ्ट और वो गिरे हुए देखा था, तो उनको समझ में आ गया कि इतनी ऊंचाई से गिरे हैं। तो उन्होंने तो सोचा एम्बुलेंस बनानी पड़ेगी, बुलानी पड़ेगी, बचेंगे वे या नहीं। तो उन्होंने आपस में बात करी, एम्बुलेंस नंबर, एम्बुलेंस नंबर। इतने में पवन अंकल कहते हैं no no I am fine, I am fine. वो सब लोग हैरान हो गए, कहते हैं are you sure you are fine? तो कहते हैं हाँ I am fine. इन्होंने दिखाया इनको सिर्फ बाजू पे ना स्क्रैच आया था, इतनी ऊंचाई से गिर के बाजू पे सिर्फ स्क्रैच आया। तो वो सब के सब लोग बोले कि डॉक्टर मदान, आप जिस भी इष्ट देवता को, जिस भी भगवान को मानते हो ना, आज तो उन्होंने ही आपको बचाया, उनका शुक्रिया करो, वरना तो इतने ऊंचाई से गिर के कोई बचने वाला नहीं था। जिस भी किसी इष्ट देवता को और परमात्मा को आप मानते हो उसका शुक्रिया करो, डिवाइन पावर ने ही आपको बचाया। तो पवन अंकल ने ना मुझे वो बाजू के स्क्रैच वाली फ़ोटो भेजी। पहले तो मैंने कहा अरे ये कैसे हो गया, तो जब उन्होंने मुझे बताया तो मैंने कहा अरे ये तो कुछ ही नहीं है, गुरुजी का शुक्राना उन्होंने आपको बचाया। अब ये समझ में तो आ गया था कि गुरुजी ने डेफिनेटली गुरुजी ने ही बचाया है, और गुरुजी ने बचाया भी, उससे पहले इतनी बार बड़े मंदिर बुला के ब्लेस भी किया था, लेकिन गुरुजी ने वो दिखा भी दिया।
संगत जी क्या हुआ उसके बाद पवन अंकल ना यूके आ गए। अब यूके आए ना तो हमारे यहाँ सत्संग था, उससे पहले ये बड़े मंदिर का लाया हुआ स्वरूप जो वो अर्जेंसी में इंडिया से फ्रेम करा के लाए थे। संगत जी जब वो हमने खोलना चाहा ना, अब ये वाला स्वरूप भी वो इंडिया ले गए थे फ्रेम कराने के लिए। अब ये तो क्योंकि पहले ही ले गए थे, बहुत टाइम था, इसकी प्लास्टिक फ्रेमिंग थी, बिल्कुल सही सलामत निकला। लेकिन ये वाला स्वरूप जो था ना अर्जेंसी की वजह से, क्योंकि गुरुजी के बड़े मंदिर से गुरुजी ने कुछ घंटे पहले ही दिया था उनकी फ्लाइट से, तो इसकी अर्जेंसी की वजह से स्टूडियो वाले ने ग्लास फ्रेमिंग की थी। तो जब हमने वो मतलब ऊपर के रैपर सारे खोले ना, हम लोग तो देख के हैरान हो गए, कांच के टुकड़े टुकड़े हो चुके थे। मतलब इतने कांच के टुकड़े थे मैं आपको बता नहीं सकती थी। पूरा कांच का फ्रेम टूट चुका था और हम लोग हैरान हो गए। तो हमने वो सारे कांच के टुकड़े निकाले। अभी भी ये जो स्वरूप है ना संगत जी, इस पे फ्रेम नहीं चढ़ा हुआ क्योंकि वो कांच के टुकड़े हो चुके थे। हमने सारा फ्रेम उतारा। जय गुरु जी। तो संगत जी जब हम मैंने वो पूरा फ्रेम उतारा ना तो देखा गुरुजी के ना यहाँ माथे से यहाँ तक ना स्क्रैच, मतलब ऐसे लगता है कि ये चोट पवन अंकल को आनी थी। इतना ऑब्वियस वो स्क्रैच माथे से होते हुए, नाक से होते यहाँ अभी भी है वो स्क्रैच। और मैं जब जब वो स्क्रैच देखती हूँ ना, मुझे इतना लगता है गुरुजी ने कष्ट अपने ऊपर ले लिया। मतलब वो इतना ऑब्वियस स्क्रैच, हमने ग्लास उतारे, वो स्क्रैच देखा, मुझे अंदर ही अंदर बड़ा रोना आया, मुझे सारी बात समझ में आ गई कि क्या हुआ। और गुरुजी ने मुझे बहुत बार पढ़वाया था गुरुजी के वचनों में भी, Satsangs में भी, कि जब भी जदों गुरु जी के वचन कहते हैं कि जदों भी मेरा स्वरूप खंडित हो जावे, नष्ट हो जावे या गुम जावे, ते समझना मैं तुहाडा कोई कष्ट अपने उत्ते लित्ता है या तुहाडा कोई कष्ट टाल दिता है। जदों भी मेरा कोई स्वरूप खंडित हो जावे, नष्ट हो जावे या गुम जावे, ते समझना तुहाडा कोई कष्ट मैं टाल दिता है या अपने उत्ते लित्ता है। ये पढ़ रखा था, ग्लास फ्रेम टूटा हुआ देख रही हूँ, पवन अंकल के साथ एक दिन पहले ये हुआ, गुरुजी के स्वरूप पे वो स्क्रैच, सारी बात समझ में आ गई। बस शुक्राना ही शुक्राना निकला गुरुजी के लिए कि गुरुजी का, गुरुजी आपका बहुत शुक्राना, आपने बता भी दिया, दिखा भी दिया, अपने ऊपर कष्ट ले लिया और पवन अंकल की जान बचाई। तो संगत जी ऐसे पवन अंकल की जर्नी शुरू हुई, ऐसे ब्यूटीफुली गुरुजी ने पवन अंकल को अपने साथ जोड़ा। और फिर सत्संग में पवन अंकल को बुलाना शुरू कर दिया। हर सत्संग में जब जब पवन अंकल यहाँ होते हैं सत्संग में ज़रूर जाते हैं। और मतलब इतना ही नहीं, मतलब गुरु परिवार पवन अंकल को इतना प्यार करता है, अपने आप पवन अंकल ना जो बच्चे आते हैं उनको लेके बैठ जाते हैं ताकि जो लोग मेडिटेट कर रहे हैं उनको डिस्टर्बेंस नहीं हो। कहने का मतलब यह है कि गुरु जी ने बहुत ही अच्छे ढंग से पवन अंकल को अपने से जोड़ लिया है।
और मैं अब देखती हूँ ना, जैसे वर्क फ्रॉम होम चल रहा है, सुबह उठते हैं अपना ऑफिस का काम शुरू करने से पहले यहाँ आते हैं, गुरुजी के चरण कमल छूते हैं, रात को सोने से पहले गुरुजी को प्रणाम करते हैं। मैं हैरान हो जाती हूँ, मैंने सोचा भी नहीं था कि कभी ये दिन आएगा कि पवन अंकल गुरुजी से ऐसे जुड़ जाएंगे। और कोई भी गुरु परिवार फ़ोन करता है, पवन अंकल जय गुरुजी बोलते हैं, सत्संग में सेवा के लिए तैयार होते हैं। तो देखो गुरुजी ने वो अरदास भी पूरी करी। मैं चाहती थी कि कभी ऐसा दिन आएगा पवन अंकल जुड़ेंगे गुरुजी से, और गुरुजी ने इतना नाइसली, इतना ब्यूटीफुली पवन अंकल को जोड़ दिया, पवन अंकल को ब्लेस किया, उनकी बैक एक ठीक कर दी, उनकी जान बचाई। मैं तो जितना शुक्राना करूं गुरुजी का कम है, जितना शुक्राना करूं गुरुजी का बड़ा शुक्राना अपनी हर ब्लेसिंग देने का, भरपूर ब्लेसिंग देने का। संगत जी, अब मैं आपको, चलो मैं आपको ना एक गुरुजी की आज्ञा हुई तो एक सत्संग और सुनाती हूँ इस ब्लेस्ड गद्दी का। मुझे नहीं याद मैंने पिछली बार इस सेवा में सुनाया है या नहीं, लेकिन आज सुनाती हूँ मैं आपको। संगत जी, जैसे मैंने बताया ना कि जब गुरुजी के सत्संग होते थे ना हमारे घर में, गुरुजी की कृपा से जब सत्संग होते थे ना, अब क्या हुआ कि हमारे यहाँ ना एक थ्री सीटर, हमारे यहाँ थ्री सीटर सोफ़ा है, कोई सिंगल सीटर सोफ़ा या टू सीटर सोफ़ा नहीं है। क्यों? सिंपली क्योंकि जब हम इस घर के लिए फर्नीचर लेने गए थे ना, तो जो मॉडल मेरे हस्बैंड पवन अंकल को पसंद आया था ना, उसमें टू सीटर सोफ़ा या सिंगल सीटर सोफ़ा होता ही नहीं है। तो मैंने बोला भी पवन अंकल को कि हम थ्री सीटर सोफ़ा लेंगे तो ड्राइंग रूम खाली खाली लगेगा। तो उन्होंने बोला ऐसी बात है तो हम दो थ्री सीटर लेते हैं, लेना तो यही है, मुझे ये मॉडल पसंद है। तो मैंने कहा ठीक है। तो this was the reason कि हमारे घर में ना ना सिंगल सीटर सोफ़ा ना डबल सीटर सोफ़ा। अब जब गुरुजी के सत्संग, पहला सत्संग हुआ ना, तो हमने उस थ्री सीटर सोफ़ा को सेंटर में लाके गुरुजी का बड़ा दरबार लगाया, बहुत अच्छा लगा। सेकंड सत्संग में भी ऐसे किया, थर्ड में भी ऐसे किया, फोर्थ में भी ऐसे ही किया। लेकिन ना फिर उसके बाद लगा कि थोड़ा चेंज होना चाहिए, काश कि मेरे पास सिंगल सीटर सोफ़ा होता तो मैं उस पर गुरुजी की गद्दी लगाता। उसके बाद क्या हुआ संगत जी, जब लास्ट ईयर लॉकडाउन हुआ ना, तो लॉकडाउन में बाहर के फिजिकल सत्संग तो बंद हो गए, वर्चुअल सत्संग लोग अपने घर में ही करते थे। अब क्या हुआ, एक दिन यहाँ पे ना संडे के वर्चुअल सत्संग शुरू हुए, इन द सेंस संडे सत्संग की ना प्लेलिस्ट आती है, सैटरडे इवनिंग तक आ जाती है। तो ना वो ये डिसाइड हुआ था क्योंकि महामारी फैली हुई है, कोविड, सेम टाइम पे बहुत लोग अगर प्रे करेंगे, अरदास करेंगे, सत्संग करेंगे, तो कलेक्टिव प्रेयर की, कलेक्टिव अरदास की बड़ी पावर है। तो 12:30 टू 2:30 संडे यूके टाइम पे ना वो सत्संग बहुत लोग मिलके करते हैं अपने अपने घरों में। तो मैंने जैसे बोला वर्चुअल है, अपने अपने घरों में करते हैं। तो संगत जी, उन दिनों में मैं ना जब लॉकडाउन शुरू हुआ तो मैं फिजिकल सत्संग बहुत मिस करती थी, बड़ा मन करता था। तो क्या हुआ, गुरुजी ने वो भी मेरी ख्वाहिश सुन ली। तो वो संडे की प्लेलिस्ट आई ना, तो पहली बार तो मन में आया कि घर पे ये वर्चुअल सत्संग प्लेलिस्ट चलाऊंगी, मज़ा आएगा, वो मज़ा आएगा या नहीं, लेकिन कोई बात नहीं।
संगत जी वो मैंने प्लेलिस्ट चलाई और मैंने ना कड़ा प्रसाद भी बनाया, चाय प्रसाद भी बनाया, लेकिन मेरे पास कोई सोफ़ा ही नहीं था, सिंगल सीटर सोफ़ा। और हर बार मतलब क्योंकि अब वो थ्री सीटर सोफ़ा फिर से शिफ्ट करने के लिए मुझे थोड़ा सा लेजीनेस सी आई, लेकिन सब गुरुजी कर रहे थे। तो मैंने ना यहाँ पे कोई गद्दी नहीं लगाई क्योंकि ऑप्शन नहीं थी, बड़ा सोफ़ा मैं करना नहीं चाहती थी और और कोई था नहीं। तो मैंने बस ये गुरुजी का जो बड़े मंदिर वाला स्वरूप है ना, ये ईजल स्टैंड पे था। तो वो संडे को वो प्लेलिस्ट चलाई, ईजल स्टैंड पे गुरुजी का स्वरूप था। तो मेरे को ना एक ना स्टमक प्रॉब्लम चल रही थी, काफ़ी हफ्तों से चल रही थी। तो जब वो संडे की वो प्लेलिस्ट चली तो उसके बाद आरती करी ना, तो मुझे पता नहीं क्या हुआ संगत जी, मैंने ना डांस करना शुरू कर दिया। मेरे को कोई डांस का शौक नहीं है, ना ही मुझे करना आता है, ना ही मेरी हॉबी है, लेकिन अचानक से क्यों मेरे को गुरुजी ने नचाया वो बाद में समझ में आया। आरती के बाद मैंने डांस करना शुरू कर दिया और मेरी वो जो पेट की प्रॉब्लम थी वो ख़त्म हो गई। कितने हफ्तों से वो पेट की प्रॉब्लम चल रही थी। तो गुरुजी का बड़ा शुक्राना। तो ना उससे मेरा उस संडे सत्संग के लिए ना बड़ा वो फेथ बिल्डअप हो गया। मेरा मन किया कि ना मैं मतलब आप बाहर सत्संग जाते हो, अब यहाँ घर बैठे बैठे सत्संग किया और गुरुजी ने मेरी प्रॉब्लम ठीक कर दी, तो इसका मतलब आप क्या, मेरे को मन में आया जैसे तो क्या सत्संग मिस कर रही है, हर संडे को कर। तो अब वो हर संडे के लिए प्लेलिस्ट आती है तो घर में सत्संग में करती हूँ, चाय प्रसाद बनाती हूँ, लंगर प्रसाद, कड़ा प्रसाद, बड़ा अच्छा लगता है मुझे। ऐसे करते करते ना हर संडे को मैं करती गई तो बड़ा आनंद आता था, बहुत अच्छा लगता था। एक बार क्या हुआ संगत जी, ये एंड जून का टाइम था, एंड जून का टाइम था, आ, हाँ, तो उन दिनों में एंड या मिडिल जून का टाइम था। तो जब मैं इस संडे का सत्संग करके बैठी ना, तो मैं मनी मन में गुरुजी से बात कर रही हूँ, तब तक ये गद्दी नहीं थी। हाँ, तो मैं तभी मनी मन में गुरुजी से बात कर रही हूँ कि गुरुजी मैं बड़े प्यार से प्रसाद बनाती हूँ, सत्संग में बैठती हूँ, प्लेलिस्ट चलाती हूँ, आप आते तो हो ना। अब ये सिली डाउट है, ऐसा सोचना भी नहीं चाहिए, कोई गुरुजी कोई गद्दी के मोहताज थोड़ा है, लेकिन वो कई बार भाव आ जाते हैं, वो भाव भी गुरुजी लाते हैं, गुरुजी ने अपनी लीला रच रखी होती है। तो मेरे मन में ही आया, गुरुजी आप आते तो हो ना, मैं बड़े प्यार से प्रसाद बनाती हूँ, सत्संग में बैठती हूँ। तो ना बड़ी स्ट्रांग पंजाबी आवाज़ में जैसे टेलीपैथी से गुरुजी कह रही हूँ, तो सब कुछ तो कर दिया लेकिन मेरी गद्दी नहीं लांदी। तो आ, मुझे समझ में नहीं आया कि ये वाकई इनर वॉइस थी, गुरुजी टेलीपैथी से बोल रहे थे, या ये मेरे ही मन में जो ख्वाहिश चल रही है वही आज निकल के आई है। तो मुझे समझ में नहीं आया। तो मैंने सोचा कि चाहे मेरे मन की बात है या गुरुजी बोल रहे हैं, जो भी है, ये अगर एक बार बात आ गई है ना तो मुझे करना चाहिए कुछ। तो मैंने कहा गुरुजी अभी मेरे पास ऑप्शन नहीं है, जब लॉकडाउन खुलेगा ना तो मैं सिंगल सीटर सोफ़ा लेके आऊँगी, उस पर आपकी गद्दी लगाऊंगी, लेकिन मैं अगले संडे को कुछ ना कुछ तो जुगाड़ करूँगी। और मैंने आपको बताया ना, इससे पहले भी कई बार मेरे मन में आया कि ना सिंगल सीटर सोफ़ा होना चाहिए गुरुजी की गद्दी के लिए।
अब अगले संडे आया तो मैंने क्या किया, मेरी बेटी की जो स्टडी टेबल है ना, उसके साथ की चेयर पे गुरुजी की गद्दी लगाई। और सत्संग के बाद मैं बोल रही हूँ, सॉरी गुरुजी, मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं थी, आपको टाइट लग रहा होगा ना, क्योंकि वो मतलब टाइट सी चेयर थी। अब ये भी सिली सी बात है, टाइट लग रहा होगा गुरुजी के लिए क्या टाइट और क्या लूज, लेकिन अगेन ये सब चीज़ें भाव भी गुरुजी लाते हैं। तो मैंने कहा सॉरी गुरुजी, जैसे ही लॉकडाउन खुलेगा, जैसे ही मौका लगेगा ना, मैं सिंगल सीटर सोफ़ा लेके आऊँगी और आपकी गद्दी लगाऊँगी। और मैंने रट भी सिंगल सीटर सोफ़ा की लगा रखी थी। तो मैंने कहा सॉरी गुरुजी, इसमें आपको टाइट लग रहा होगा, मैं जल्दी से जल्दी मैं लाऊँगी। अब ये हुआ। अब क्या हुआ संगत जी, किसी अब फर्स्ट जुलाई को भी यहाँ पे सत्संग था और किसी संगत को विजन में गुरुजी ने दिखाया, इंडिया संगत को, जिसको मैं कभी मिली नहीं हूँ। जूम पे उनका सत्संग सुना था, उन्होंने मेरा सत्संग सुना था। उनको गुरुजी ने विजन में दिखाया कि मधु आंटी के यहाँ सत्संग है और वो गुरुजी मधु आंटी के सिर पे हाथ फेर के मधु आंटी को ब्लेस कर रहे हैं। तो उन्होंने मुझे अपने विजन के बारे में बताया। अब वैसे तो संगत जी वन टू वन कनेक्शन होना चाहिए गुरुजी से, लेकिन जब उन्होंने मुझे बताया ना, तो मैंने कहा इसमें तो सत्संग करने की बात है। उन्होंने कहा फर्स्ट जुलाई को आप अपने यहाँ सत्संग करो, और फर्स्ट जुलाई संडे नहीं था। तो मैंने कहा वैसे तो single one to one connection होना चाहिए, लेकिन इसमें सत्संग करने की तो बात है, तो इसमें क्या बुराई है। तो मैंने उनकी बात मान ली। मैंने कहा ठीक है, आपको विजन आए तो फर्स्ट जुलाई को सत्संग कर लेते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे फर्स्ट जुलाई को सत्संग का इन्वाइट डाला, और क्योंकि ये अच्छे से मतलब सत्संग सारे अच्छे से होते हैं, मतलब इसको जूम स्ट्रीम करना था, तो मैंने सोचा कि प्रॉपरली दरबार लगाएंगे। मैंने क्या बोला कि हमारे पास सिंगल सीटर सोफ़ा नहीं था गद्दी के लिए, तो दरबार लगाने के लिए वो थ्री सीटर सोफ़ा की ऑप्शन थी। तो हमने वो जूम करना था, तो हमने वो थ्री सीटर सोफ़ा सेंटर में लाए, उस पर दरबार लगाया, बड़े अच्छे से सत्संग हो गया। तो संगत जी जब सत्संग हो, इवनिंग में ऐसी बात हो रही थी, पवन अंकल बोले कि दरबार कब बढ़ाएंगे, मतलब वैसे तो मैंने बोला कि नहीं नहीं अभी इतनी जल्दी नहीं, तीन चार दिन तो अभी रखेंगे, क्योंकि वो जब थ्री सीटर सोफ़ा यहाँ आता है ना तो वो टीवी दिखना बंद हो जाता है। तो उन्होंने उस पॉइंट ऑफ व्यू से कहा, तो तब मैंने बड़ा स्ट्रांगली बोला, मैंने कहा देखा मैं कहती हूँ ना, काश कि हमारे पास सिंगल सीटर सोफ़ा होता तो उस पर गुरु जी की गद्दी लगाते। मैंने कहा कुछ भी हो जाए यार, मुझे सिंगल सीटर सोफ़ा जी अब तो लाना ही है। ये फर्स्ट जुलाई इवनिंग थी संगत जी। क्या बोला गुरुजी से, कितनी बार बोल रही थी, इस बार पवन अंकल से बोला, गुरुजी ने सुन लिया कि मुझे सिंगल सीटर सोफ़ा चाहिए सिर्फ और सिर्फ गुरुजी की गद्दी के लिए, अदरवाइज किसी और पर्पज़ के लिए नहीं चाहिए। और संगत जी एक ना रमन आंटी हैं, वो हैं तो यूके गुरु परिवार की, लेकिन वो इन उन दिनों इंडिया शिफ्ट हो रही थी और आज की डेट में वो इंडिया में है। अब उनका ना इंडिया शिफ्ट होने के लिए उनका वाइंड अप चल रहा था और उन्होंने अपना सारा फर्नीचर, कार वगैरह ना डिस्पोज ऑफ करने के लिए जहाँ भी डील पे लगाया, पब्लिश किया, एडवर्टाइज किया, सब स्मूथली डिस्पोज ऑफ होता गया। उनके पास एक सिंगल सीटर सोफ़ा था जो उन्होंने सिर्फ और सिर्फ गुरुजी की गद्दी के लिए यूज़ किया था जब जब उनके यहाँ सत्संग था, और उस सोफ़े को उन्होंने बड़े प्यार से संभाल के मतलब मेंटेन कर रखा था।
हर चीज़ डिस्पोज ऑफ होती गई, लेकिन जब उन्होंने पहली बार जब उस सोफ़े के बारे में सोचा ना, तो उन्होंने कहा गुरुजी ये किसी संगत के पास ही जाना चाहिए क्योंकि इस पे आपकी गद्दी लगाई है हमेशा। तो उन्होंने जब ये मन में उनके ख्याल आया ना, गुरुजी ने उनको मेरी फ़ोटो उनकी आंखों के सामने लाई। ये ए, मैं अभी तो फर्स्ट जुलाई की बात कर रही हूँ, लेकिन ये पहले मई की बात है जब उन्होंने वाइंड अप करना शुरू किया था। तो जब पहली बार उनके मन में ख्याल आया ना उस सिंगल सीटर सोफ़ा को डिस्पोज ऑफ करने का, तो उन्होंने कहा गुरुजी ये काश कि किसी संगत की आई जाए क्योंकि इस पे खाली आपकी गद्दी लगी है, बड़ा ब्लेस्ड सोफ़ा है। गुरुजी ने उनको मेरा चेहरा दिखाया, लेकिन उनको शायद हेजिटेशन आ गई कि मधु दी को ठीक लगेगा या नहीं लगेगा। दूसरी बार फिर ऐसा हुआ, तो उनके साथ तीन चार बार ऐसा हुआ और उन्होंने कोशिश करी सोफ़ा को डिस्पोज ऑफ करने की। इतना अच्छा सोफ़ा, इतना वेल मेंटेन्ड, सबको पसंद आता था, लेकिन किसी ना किसी वजह से कोई लेके ही नहीं गया। तो वो खुद हैरान होती थी कि उन्होंने इतना भी कहा कि फ्री में कोई ले जाए, लेकिन कोई मतलब गुरुजी चाहते ही नहीं थे। तो एक बंदा एक बंदा आया, उन्होंने बोला कि बहुत अच्छा है ये, लेकिन मेरा ड्राइंग रूम छोटा है। तो मतलब गुरुजी चाहते ही नहीं थे, गुरुजी वाकई चाहते थे कि वो सिंगल सीटर सोफ़ा जिसको वो अपने अब उनको इंडिया शिफ्ट होना है तो उनको कुछ करना है, जो खाली गद्दी के लिए इस्तेमाल हुआ है, वो चाहती थी कि संगत के यहाँ जाए। और मैं एक दिन पहले गुरुजी से कह रही थी कि मुझे सिंगल सीटर सोफ़ा लाना है गुरुजी की गद्दी के लिए। तो देखो क्या किया, रमन आंटी जो शिफ्ट हो रही थी, ये सिंगल सीटर सोफ़ा चाह कर भी नहीं कर पा रही थी, बार बार उनको गुरुजी मेरा चेहरा दिखा रहे थे। फर्स्ट जुलाई इवनिंग में जब मैंने फिर से बोला कि अब तो मुझे लाना ही है सिंगल सीटर सोफ़ा गुरुजी की गद्दी के लिए, सेकेंड जुलाई मॉर्निंग में मुझे रमन आंटी का मैसेज आता है और उस मैसेज में उन्होंने सोफ़ा की पिक्चर भेजी। उन्होंने बोला मधुदी I have this sofa, I want to give it to you, are you okay with this? तो मैं ये हैरान हो गई, मैंने कहा ये हमारे घर की बात है, घर में पवन अंकल से बात हुई थी, ये क्या ऐसे, मैंने कहा it can't be a coincidence. मैंने कहा मुझे पता करना चाहिए अचानक से उन्होंने मुझे सोफे की पिक्चर क्यों भेजी। तो मैंने उनको फ़ोन किया तो मैं उनकी साइड सुन के हैरान हो गई। तो कहती हैं कि जब जब मैंने इस सोफ़ा के बारे में सोचा, मैंने कहा गुरुजी किसी संगत के यहाँ ही जाए, गुरुजी ने मुझे आपका चेहरा दिखाया, लेकिन मैं हेजिटेट करती रही कि पता नहीं मधुदी को ठीक लगेगा या नहीं, लेकिन आज मेरे से रहा नहीं गया, इसलिए मैंने आपको ये मैसेज भेजा। तो गुरुजी का शुक्राना कि मैंने कहा अब आप मेरी साइड सुनो, तो मैंने उनको अपनी साइड सुनाई कि देखो मैं ऐसे कहती रहती थी, लेकिन कल मैंने बड़ा स्ट्रांगली बोला सत्संग के बाद कि गुरुजी मुझे सिंगल सीटर सोफ़ा ला, सिंगल सीटर सोफ़ा लाना ही है आपकी गद्दी के लिए। तो देखो गुरुजी ने मेरे मन की बात सुनी, आपके मन की बात सुनी और कैसे गुरुजी ने हमें मिलवाया। तो हम दोनों को बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा, शुक्राना किया गुरुजी का, कैसे गुरुजी करते हैं, कैसे मतलब कैसे एट ए टाइम इतने लोगों को ब्लेस करते हैं। तो संगत जी फिर रमन आंटी ने बोला, और रमन आंटी ने ना आपको मैं एक बात और बताना चाहूँगी कि जब रमन आंटी ने इंडिया शिफ्ट होने का सोचा था ना, तब भी उनको ना जब वो उन्होंने सारा वाइंड अप करना शुरू किया था ना, तो उनके हस्बैंड संदीप अंकल उनके मन में ना, दोनों के मन में एक चिंता सी आ गई कि अगर कुछ सामान रह गया तो क्या करेंगे। और उनके उनके पास ना गुरुजी का एक बहुत बड़ा स्वरूप था, बहुत बड़ा, और जिसको उन्होंने बहुत ही बढ़िया मतलब स्ट्रॉन्ग फ्रेमिंग भी करा रखी है, बहुत बड़े साइज़ का है। तो उन्होंने कहा ये स्वरूप भी कैसे लेके जाएँगे, तो उनके मन में ना एक चिंता आ गई थी। तो जब उनके मन में चिंता आई, उसके अगले ही दिन हम मेरे हस्बैंड पवन अंकल ने उनके हस्बैंड को कर्टसी कॉल किया, अपनी तरफ से कर्टसी कॉल किया, लेकिन गुरुजी करवा रहे थे। मेरे हस्बैंड ने बोला कि संदीप अगर आपका कोई चीज़ रह जाए ना जब आप जाओगे तो कोई बात नहीं है, मैं तो इंडिया आता जाता रहता हूँ, मैं ले आऊँगा। तो सोचो अपनी तरफ से पवन अंकल कर्टसी कॉल कर रहे थे, लेकिन संदीप अंकल और रमन आंटी को ऐसे चिंता हो रही थी कि अगर कोई सामान रह जाएगा, खास तौर पे गुरुजी का स्वरूप, तो हम क्या करेंगे। तो कैसे गुरुजी ने उनकी चिंता भी दूर कर दी। तो संगत जी अब जब ये गद्दी की बात हो रही थी ना, तो मैंने रमन आंटी को बोला तो वो बड़ा स्वरूप अभी भी आप हमारे पास दे के जाओगे? कहती हैं हाँ हाँ वो तो डिसाइडेड है। तो मैं बड़ा खुश हुई, मैंने कहा गुरुजी ने बड़ा स्वरूप पहले ही डिसाइड कर दिया, अब गद्दी। तो मैंने कहा बड़ा स्वरूप भी लाना है, गद्दी भी, मैं तो बड़ी रिस्पेक्टफुली लाऊँगी, आपके यहाँ से हम कोई वैन वैन नहीं बुक करेंगे, तो मैं खुद आऊँगी, बड़ी रिस्पेक्टफुली गुरुजी का स्वरूप और गुरुजी की गद्दी लेके आएंगे। संगत जी गुरु जी की टाइमिंग देखो आप, हम सेकेंड जुलाई को बात कर रहे हैं तो वो कहते हैं कब आओगे, तो उन्होंने कहा कि ना कोई बड़ी कार में ही आएगा, संजोती ने आना था हमारे यहाँ, आप उनसे पूछा अगर वो अभी भी आ रही हैं तो। अब संजोती भी यहाँ के यूके परिवार के हैं, गुरु जी उनको बहुत ब्लेस करें। तो मैंने कहा ठीक है उनसे पूछती हूँ। तो संगत जी जब संजोती आंटी से बात की ना तो उन्होंने कहा हाँ। तो अब रमन आंटी जब कह रही थी ना आप कब आओगे, तो गुरुजी ने इतना ब्यूटीफुल थॉट डाला मेरे मन में, तो डेफिनेटली वो गुरुजी का ही थॉट था, हम इंसान तो वो सोच ही नहीं सकते हैं। तो मैं, उन्होंने कहा आप कब आओगे, ये सेकेंड जुलाई का दिन है। मैंने कहा सुनंदन अंकल ने अपने यहाँ गुरुजी का बर्थडे सत्संग रखा है, हालांकि वो वर्चुअल सत्संग है क्योंकि लॉकडाउन चल रहा है, लेकिन मेरी सेवा है, मैं वहाँ जाऊँगी सेवा देने के लिए, मैं वहाँ बैठूंगी भी थोड़ी देर, तो क्यों ना मैं वहाँ से लंगर प्रसाद लेके आपके यहाँ आ जाऊँ, आपको जाते जाते गुरुजी का ब्लेस्ड लंगर प्रसाद मिल जाए। तो गुरुजी ने इतनी प्यारी सोच दी, गुरुजी का बड़ा शुक्राना। तो कहती हैं इससे बढ़िया क्या हो सकता है, देखो कोई पाँच साल यहाँ रह के जा रहा हो तो उसको कितना मन में इमोशनल होता है, तो ये बात सुन के उनको बड़ा अच्छा लगा। तो हमने क्या, गुरुजी ने वो डिसाइड करवाया, तो वही हुआ। सेवन जुलाई को बर्थडे सत्संग में अंकल के यहाँ गए, लंगर प्रसाद आंटी के लिए पैक किया, रमन आंटी के लिए, और हम एट्थ जुलाई को नेक्स्ट डे को फिर हम रमन आंटी के यहाँ गए।
और देखो नाइन्थ को उनकी फ़्लाइट थी, सेवन जुलाई को गुरुजी का बर्थडे सत्संग बर्थडे सत्संग इवनिंग में लंगर प्रसाद लिया, एट्थ जुलाई को हम उनके यहाँ गए। अब ये डिसाइड करवा दिया गुरुजी ने कि गुरुजी का ब्लेस्ड लंगर प्रसाद लेके गुरुजी की संगत रमन आंटी के यहाँ जाएगी। अब संगत जी क्या हुआ, रमन आंटी के मन में, मन ही मन में था कि ना अविनाश आंटी को मिलने को बहुत मन है। वो अविनाश आंटी को, हम सब अविनाश आंटी को बहुत मदरली देखते हैं, वो बहुत अच्छी हैं, बहुत मदरली अफेक्शन सबको देती हैं, बहुत प्यारी हैं। मैं, मेरे को भी ऐसा लगता है कि गुरुजी ने मुझे यूके में माँ स्वरूप अविनाश आंटी दी हैं। तो रमन आंटी ना अविनाश आंटी को मन ही मन में मिस कर रही थी कि मैं जा रही हूँ, जाते जाते अविनाश आंटी को मिल लूँ। अच्छा, अब जब मेरा प्रोग्राम संजोती आंटी से बन रहा था, मेरे मन में आया कि अविनाश आंटी भी चलें तो बड़ा मज़ा आएगा। मेरे मन में तो सिर्फ इसलिए आया कि अविनाश आंटी मुझे अच्छी लगती हैं, वो भी साथ में चलेंगी तो मज़ा आएगा। और अब देखो जब ये प्रोग्राम बन गया, जब संजोती आंटी से प्रोग्राम फिक्स किया ना, जब फ़ोन रखा, फ़ोन रखते ही अविनाश आंटी का फ़ोन आया और उन, उन्होंने इतनी जल्दी तो बात की भी नहीं होगी संजोती से या रमन से, लेकिन मैंने फिर भी पूछा आपकी किसी से बात हुई या कहती है नहीं। तो वो मुझे फ़ोन कर उठता, फ़ोन पे बोलती हैं, मधु इन दिनों में रमन ने शिफ्ट होना था इंडिया, वो फिर पता नहीं कब वापस आएगी, वो आएगी भी या नहीं, उससे फिर कब मिलना होगा, मेरा बड़ा मन है उससे मिलूँ। तो आंटी का मन था, मेरे मन में आया कि आंटी चलें, रमन आंटी के मन में चल रहा था। तो मैंने कहा सच्ची में आपकी किसी से बात नहीं हुई? कहती है नहीं। तो मैं फिर संजोती आंटी ने तो मना करना ही नहीं था, तो फिर अविनाश आंटी भी चली। अब देखो अविनाश आंटी, मैं, संजोती आंटी, यानी गुरुजी का गुरु परिवार, गुरुजी के बर्थडे सत्संग का गुरुजी का ब्लेस्ड लंगर प्रसाद लेके हम उस संगत के यहाँ जा रहे हैं जो बेचारे बड़े इमोशनल हैं और वो पाँच साल के स्टे के बाद यूके छोड़ के इंडिया जा रहे हैं, और वो भी इस कोरोना में, लॉकडाउन में, उनको वो भी लग रहा था इतना ट्रैवल करना है, सब ठीक ठाक रहे। तो देखो गुरुजी ने उनको ब्लेस करने के लिए क्या सब कुछ कैसे किया, गुरुजी की टाइमिंग देखो। तो संगत जी इतनी बार मैंने पुरानी संगत, पुरानी संगत मतलब जो गुरुजी को चोला रूप में फिजिकल फॉर्म में देख चुकी हैं, सिर्फ इसलिए मैं पुरानी संगत बोल रही हूँ, वरना तो कोई पुरानी नहीं है नहीं। तो मैंने बड़ी बार पुरानी संगत के मुंह से सुना है कि गुरुजी अक्सर कहते थे चलो उनदे घर चलने आ, चलो उन आंटी दे घर चलने आ, चलो उन फार्म हाउस चलने आ। तो गुरुजी ने जब ब्लेस करना होता था ना, अचानक से उठ के चल पड़ते थे और संगत को लेके जाते थे। तो जब ये रमन आंटी के जाने का प्रोग्राम बन रहा था या जब उनके यहाँ जा रहे थे, ऑल this while मेरे मन में ना ये बड़ा स्ट्रांग आता रहा, जैसे गुरुजी कह रहे हैं कि रमन आंटी को ब्लेस करके आना, चलो रमन आंटी के यहाँ चलते हैं। ये बहुत स्ट्रांग फीलिंग आती थी मेरे को। ये वाकई गुरुजी चाहते होंगे, गुरुजी ही हमारे साथ गए कि गुरु परिवार जाए, रमन आंटी को ब्लेस करके आए, ताकि उनकी आगे की जर्नी, आगे की लाइफ बहुत ब्यूटीफुल और सेफ रहे। वरना कोविड में इतना ट्रैवल करना, वो यहाँ से कोवेंट्री से लंदन, लंदन से दिल्ली, दिल्ली से बैंगलोर, कितना ट्रैवल करके गई, इतना एक्सपोज हुई, और गुरुजी ने उनको बचाए रखा कोविड से, तो उसके लिए गुरुजी ने जाने से पहले ही उनको ब्लेसिंग दे दी। तो बहुत अच्छा लगा। रमन आंटी ने जब अविनाश आंटी को देखा उनको बहुत अच्छा लगा। उन्होंने बताया देखो मेरे मन में भी ये चल रहा था।
गुरुजी ने हम सबको ब्लेस किया, रमन आंटी को ब्लेस किया। फिर रमन आंटी के यहाँ से हम गुरुजी का बड़ा स्वरूप और गुरुजी की ये ब्लेस्ड गद्दी लेके आए। तो संगत जी जब ये लिया ना, और भी दो तीन चीज़ें रमन आंटी ने बोला ये आप ले लो। अब कुछ भी कोइंसिडेंस नहीं है, मैं आपको छोटी छोटी बातें तो क्या बताऊँ, एक दो बातें जो गुरुजी सुनवा रहे हैं। अविनाश आंटी, जिस दिन हम रमन आंटी के यहाँ गए ना, उससे एक दिन पहले अविनाश आंटी का या तो वाटर प्योरीफायर ख़त्म हो गया था या उन्होंने लेने का सोचा था। और अगले दिन जब हम रमन आंटी के यहाँ गए, रमन आंटी कहती है वाटर प्योरीफिकेशन सिस्टम बहुत अच्छा अच्छा है आंटी आप ले जाओ। तो अविनाश आंटी कहती है अरे वाह what a coincidence, कल ही तो हम ये सोच रहे थे। लेकिन गुरुजी की शरण में कोइंसिडेंस नहीं होता। ऐसे ही मेरे को भी एक दो वही चीज़ें उन्होंने दी जो मेरे को चाहिए थी और मेरे मन में चल रहा था कब जाऊँ लाऊं। और ये गद्दी का तो आप भूलो ही मत, ब्लेस्ड गद्दी तो खैर है ही है। तो फिर ये ब्लेस्ड गद्दी और वो सब लेके जब हम गाड़ी में लोड करने लगे ना, तो हम सब लोगों को लगा इतना सामान है गाड़ी में आएगा भी या नहीं। लेकिन जहाँ गुरुजी होते हैं ना, वहाँ इम्पॉसिबल भी पॉसिबल हो जाता है। ये ब्लेस्ड गद्दी भी गाड़ी में आ गई, सारा सामान भी आ गया, हम तीनों भी आ गए। गुरुजी का बड़ा स्वरूप तो मैंने और आंटी ने मिलके अपनी गोदी में रखा। तो मतलब सब कुछ आ गया, पता ही नहीं चला। जैसे कि गुरुजी संदीप अंकल को गाइड करते गए और वो फिट करते गए, आराम से आ गया गाड़ी में, हमें पता ही नहीं चला और इनकन्वीनियंस या टाइटनेस भी नहीं लगी। तो बहुत अच्छे से सब कुछ आ गया। मेरे लिए तो वो भी एक बहुत अच्छी स्पिरिचुअल जर्नी है जब हम रमन आंटी के यहाँ गए, गुरुजी का स्वरूप, गुरुजी की ब्लेस्ड गद्दी लेके आए, तो बड़े अच्छे से लेके आए। ये ब्लेस्ड गद्दी इस तरह से गुरुजी ने ब्लेस करी। अब आपको पता चला ये सत्संग कैसे, क्या सत्संग है इस ब्लेस्ड गद्दी के पीछे। तो संगत जी जब ये ब्लेस्ड गद्दी आई तो मुझे बहुत बहुत अच्छा लगा। देखो किसी को भी अच्छा लगेगा जब इस तरह का होगा, ऐसे गुरुजी ब्लेस करेंगे। अब संगत जी मैंने आपको बताया ना कि मेरे हस्बैंड मतलब ऐसे जुड़े हैं और जो आदमी लोग होते हैं वो थोड़े प्रैक्टिकल होते हैं, इतना हम लोगों की तरह बहुत ज़्यादा जल्दी नहीं ऐसे होने लग जाते। तो जब ये गद्दी आई ना, और मेरे हस्बैंड पवन अंकल को बहुत रहता है कि ड्राइंग रूम में मैचिंग होना चाहिए ये वो, तो जब ये गद्दी आई ना, इनफैक्ट जब उन्होंने पिक्चर देखी थी तो वो कह रहे थे मधु ग्रीन कलर, हमारा फर्नीचर तो ब्राउन ब्लैक कलर का है। तो मैंने कहा हाँ ये गद्दी इतने ब्यूटीफुली गुरुजी की ब्लेस की हुई गद्दी आ रही है और आपको कलर दिख रहा है। तो जब ये गद्दी एक्चुअली आई ना, तो उस वक्त हम थक गए थे रात को, तो पवन अंकल ने बोला कि ना अभी घर के बाहर, मतलब घर पे ही सेम फ्लोर पे, घर की चौखट पे ऐसे, तो मैं सुबह अंदर ले आऊँगा। तो मैंने कहा ठीक है। अब मैंने पवन अंकल को बोला कि ना ड्राइंग रूम में रखनी है क्योंकि मैं नाइन्टी परसेंट टाइम यहीं पे बैठती हूँ। तो पवन अंकल ने बोला ड्राइंग रूम है कोई मंदिर में रखो ना, ड्राइंग रूम में कोई रखता है। अब उनकी बात भी सही थी। तो मैंने उनको बोला इतनी ब्लेस्ड गद्दी है, मुझे सच्ची में ड्राइंग रूम में रखनी है। तो मुझे तब तक तो नहीं पता था सेवा मिला करेगी, तब तक ये भी नहीं पता था कि ड्राइंग रूम में संडे सत्संग कंटिन्यू रहेंगे, कब तक रहेंगे, कुछ नहीं पता था। लेकिन गुरुजी को पता था कि कैसे सेवा होगी, सेवा में ये ब्लेस्ड गद्दी के दर्शन गुरुजी ने सबको करवाने होंगे।
तो मैंने बोला कि नहीं, मुझे ड्राइंग रूम में ही चाहिए, तो बोलते नहीं। तो I did not win the argument. तो जब भी ऐसा होता है ना, तो मेरी बेटी जो है ना वो मीडिएट करती है, तो वो एज अ जज बताती है कौन राइट है कौन रॉन्ग है। तो उसने बोला मम्मा पापा सही तो कह रहे हैं, ड्राइंग रूम में थोड़ा ना, आप मंदिर में रखो, जब जब आपका सत्संग होगा तो ड्राइंग रूम में ले आएंगे। जय गुरु जी। तो संगत जी अब जब मेजॉरिटी हो गई तो मैं कुछ कर नहीं सकती थी, तो मैंने बोला ठीक है जैसे आपकी मर्जी, सोचो ध्यान से सुनो। इवनिंग में ये डिसाइड हुआ है कि ये जो ये जो ब्लेस्ड अगले दिन सुबह हो गया तो मैंने अपने हस्बैंड को रिमाइंड कराया, बल्कि शायद मुझे नहीं पता, वो खुद ही संगत जी मैं देख के हैरान हो गई, वो सोफा वो ब्लेस्ड स्ट्रेट मेरे हस्बैंड ने ड्राइंग रूम में ले आया। मैं हैरान हो गई, सोते हुए सोचती हाय गुरु जी मैं लेकिन ड्राइंग रूम में। अगले दिन चुपचाप पवन अंकल वो ब्लेस्ड कर दी, ये जो सिंगल सीटर सोफा है यहाँ ले आए और ले आए और बड़े प्यार से रख रहे थे, कह रहे थे ये सेटिंग ठीक है, ये ठीक है, अभी मैं यहाँ रख रहा हूँ तो बता देना कैसे सेट करना हो। मैं बड़ी हैरान हूँ कि इतने प्यार से रख रहे हैं। एक इवनिंग पहले कह रहे थे कि नहीं नहीं ड्राइंग रूम है। तो गुरुजी का ये भी शुक्राना कि गुरुजी ने उनका माइंड चेंज कर गया, कर दिया और मेरा बड़ा मन था कि ड्राइंग रूम में ये ब्लेस्ड कर दिया है, मेरी ये ख्वाहिश भी पूरी करी। संगत जी अब मैं जब देखती हूँ ना, मतलब गुरुजी की कृपा से, गुरुजी की मेहर से गुरुजी हर वीकेंड सेवा देते हैं और मैं इसी रूम में बैठ के सेवा करती हूँ, गुणगान करती हूँ आप सब लोगों के पास बैठ के, और ये ब्लेस्ड गद्दी हमारे बीच में होती है। तो मुझे लगता है कि गुरुजी को तब पता था ये इसको सेवा मिलने वाली है, तब गुरुजी को पता था कि ऐसे इस गद्दी के गुरुजी आप सब लोगों को भी दर्शन कराएंगे। तो गुरुजी को सब पहले से ही पता था। मैं हर संडे को जब सत्संग करती हूँ, ये ब्लेस्ड गद्दी देखती हूँ, इतना अच्छा लगता है। गुरुजी को पता था कि 90% टाइम मेरा इस ड्राइंग रूम में है, तो यहाँ ही रखवाए गुरुजी ने। आप गुरुजी की लीला देखो, गुरुजी की टाइमिंग देखो, गुरुजी की प्लानिंग देखो। मतलब आप सच्चे दिल से अगर गुरुजी से कुछ ख्वाहिश करते हो तो वो कैसे पूरी करते हैं। आज की डेट में पवन अंकल बहुत अच्छे से गुरुजी से जुड़ चुके हैं। तो मतलब मैंने बोला ना, आदमी लोग प्रैक्टिकल होते हैं वो और बात है, अदरवाइज मतलब सत्संग में भी जाते हैं, गुरु परिवार से बात करते रहते हैं और जय गुरुजी बोलते हैं जब कोई गुरु परिवार का फ़ोन करता है। तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है। मैं गुरुजी का जितना शुक्राना करूं कम है। इस ब्लेस्ड गद्दी का शुक्राना, मेरे परिवार को बचाए रखने का शुक्राना, हमारी फैमिली को अपने से जोड़ने का शुक्राना, पवन अंकल की जान बचाने का शुक्राना, पवन अंकल की बैक एक ठीक करने का शुक्राना, आरुषि आंटी को ब्लेस करने का शुक्राना, मेरी स्किन प्रॉब्लम ठीक करने का शुक्राना। अब देखो संगत जी, अब गुरु जी की देखो लीला देखो, ये मैं सब शुक्राना इसलिए कर रही थी क्योंकि मुझे लग रहा था एक घंटा हो गया मैं गुरु जी से आज्ञा लूं, लेकिन मैंने ये सोच रखा था मुझे आज दो छोटी छोटी बातें आपसे ज़रूर करनी है जो अभी पिछले दो तीन दिन में हुई हैं। तो कैसे ये शुक्राना करते करते गुरुजी ने मुझे रिमाइंड कराया।
संगत जी, मैं पिछले ट्वेंटी फ़र्स्ट को I think twenty first या ट्वेंटी पिछले मंडे को हाँ मंडे को मैंने छुट्टी ली थी तो किसी ग्रुप पे मेरी सेवा थी। वो छुट्टी गुरुजी ने जब करवाई होगी, उनको पता होगा, उन्होंने सेवा देनी होगी। तो मंडे को मेरी सेवा थी तो मैं सेवा में ना ये बोल रही थी, गुरुजी बुलवा रहे थे। मैंने कहा, गुरुजी की इतनी सारी ब्लेसिंग्स हैं जो हमें याद रहती हैं, हम उसका शुक्राना करते हैं। जैसे कि मैं हर सत्संग में अपनी स्किन वाली प्रॉब्लम का बोलती हूँ कि मेरी स्किन प्रॉब्लम ठीक कर दी, मेरा सिर दर्द ठीक कर दिया। तो मैंने ऐसे उस सेवा में बोला कि इतनी सारी ब्लेसिंग्स हैं जो हमें पता है, हमें गुरुजी ने रियलाइज़ करवाई है, हमें पता है, हम उसका शुक्राना करते हैं। लेकिन इतनी सारी ब्लेसिंग्स ऐसी हैं जो हमें याद भी नहीं है, अभी तक गुरुजी ने हमें रियलाइज़ भी नहीं करवाई और बैकग्राउंड पे गुरुजी ब्लेसिंग्स दिए जा रहे हैं हमें जो अभी तक हमें याद नहीं है, जो हमने रियलाइज़ नहीं करी है। संगत जी, मैंने पिछले मंडे की सेवा में ये बोला कि इतनी सारी ब्लेसिंग्स ऐसी हैं जो हमें याद ही नहीं, पता ही नहीं, लेकिन गुरुजी ब्लेस करते जा रहे हैं। आप बिलीव करोगे, मंडे इवनिंग था या ट्यूसडे था, ट्यूसडे मॉर्निंग को गुरुजी ने मुझे अपने इस स्वरूप में, ये वाले स्वरूप में ना गुरुजी ने मुझे बहुत अंडर आई डार्क सर्कल्स दिखाए। ये स्वरूप तो कब से है इस रूम में, मुझे पहले क्यों नहीं दिखे? जिस दिन मैंने सेवा में ये बोला कि इतनी सारी ब्लेसिंग्स ऐसी हैं जो गुरुजी ने करी हैं और हमें याद भी नहीं है, मुझे उसी दिन या उसके नेक्स्ट डे गुरुजी के इस स्वरूप में इतने भयंकर डार्क सर्कल्स जो मेरे मेरे बहुत सर्कल्स होते थे संगत जी, बहुत मतलब ऐसे लगता था जैसे गुरुजी ने मुझे अपने स्वरूप में दिखाए ट्यूसडे को, और मंडे को सेवा में ये बुलवाया कि इतनी सारी ब्लेसिंग्स ऐसी हैं जो हमें पता भी नहीं है और गुरुजी कर रहे हैं। तो गुरुजी ने मुझे ट्यूसडे को मेरे मुँह से निकला भी और ये क्या हो गया, तो फ्लैशबैक हुआ कि सेवा में गुरुजी ने सुनवाया, मैंने गुरुजी और वो मुझे तक होता रहा। और संगत जी, आप सुन के हैरान हो जाओगे, वो मुझे बचपन से बीमारी थी। गुरुजी की शरण में आने के बाद वो ठीक हो गई और मुझे याद भी नहीं था। वो मैं ना हर वक्त <coughs> मेरे हस्बैंड मेरा मजाक उड़ाते थे, तेरी गरारी अटकी रहती है। और जो कोई मुझे नया मिलता था ना, वो कहता था are you okay, मैं उसको बोलती थी नहीं, गेट यूज टू this, ये मेरे ऐसे ही है, मेरा चलता ही रहता है। <coughs> हर वक्त ये रहता था, हर वक्त, मतलब एक बात करती थी आ, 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 होता था।
उसे सोर थ्रोट कह लो, एलर्जी कह लो, क्या कह लो, मतलब हर वक्त रहता था वो। जब हम यहाँ आए और गुरुजी की शरण में आए वो ठीक हो गया, मैं हैरान हूँ। और मैं मुझे याद भी नहीं था। इतनी बड़ी चीज़ जो आप सोचो, मतलब कैसा मुझे ठीक है आ, मैं यूज टू हो गई थी, लेकिन कितना बुरा लगता था, लगता होगा मुझे जब मैं करती थी और लोग पूछते थे क्या है तेरे गले में, कुछ लेती क्यों नहीं है। और जब मेरे हस्बैंड मजाक उड़ाते हुए बोलते थे तेरी घरारी अटकी रहती है। तो गुरुजी की शरण में आने के बाद वो गुरुजी ने ठीक कर दिया और मुझे याद भी नहीं था। और जब मैंने सेवा में मंडे को बोला कि इतनी ब्लेसिंग्स ऐसी हैं जो गुरुजी करते हैं हमें याद भी नहीं है, गुरुजी ने मुझे ट्यूसडे और थर्सडे को मेरी दो ब्लेसिंग्स गिनवा दी, दिखा दिया कि तेरे अंडर आई सर्कल जो इतने बुरे थे वो ठीक किए हैं मैंने, तेरी वो जो गले की इतनी बुरी प्रॉब्लम थी वो ठीक की है। तो संगत जी जो मुझे परसों हुआ ना वो हाँ हाँ तो मुझे एक सेकंड में रियलाइज हुआ। मैंने कहा हाँ ऐसे तो मुझे पहले होता था, मुझे वो दस मिनट तक होता रहा। मैंने कहा गुरुजी मैं समझ गई ठीक कर दे, तो मुझे पहले होता था और वो फिर दस मिनट में ठीक हो गया। मुझे दस मिनट के लिए हुआ, वो दस मिनट में मुझे इतनी दिक्कत हुई, तो मुझे जब लाइफ टाइम होता होगा कैसे लगता होगा। वो दस मिनट में ठीक हो गया, गुरुजी ने रियलाइज़ करवा दिया ले ये भी मैंने तेरा ठीक किया है। तो गुरुजी का बड़ा शुक्राना, पता नहीं और मुझे गुरुजी क्या क्या रियलाइज़ करवाएंगे, करवाओ। मैं तो कहती हूँ गुरुजी मुझे बताओ, करवाओ, ताकि मैं शुक्राने करती जाऊँ। तो देखो कितना ब्यूटीफुली मंडे को मेरे मुंह से निकलवाया, ट्यूसडे और थर्सडे को मुझे गिनवा दिया। मैं तो कहती हूँ गुरुजी की उन सारी ब्लेसिंग्स का भी शुक्राना जो हमें पता है, जो हमें रियलाइज़ करवा चुके हैं गुरुजी, और उससे ज़्यादा शुक्राना उन ब्लेसिंग्स का जो अभी तक मुझे याद नहीं है, जो मुझे गुरुजी ने अभी रियलाइज़ नहीं करवाई है, शायद आगे रियलाइज़ करवाएंगे। इन सबसे पता चलता है कि जब गुरुजी का गुणगान करते हैं ना हम, चाहे वो गाना गा के करते हैं, चाहे वो बुक लिख के करते हैं, चाहे वो ऐसे सेवा करके करते हैं, चाहे वो जूम पे करते हैं, संगत जी वो गुरुजी की मर्जी के बिना नहीं होता और गुरुजी की मौजूदगी के बिना नहीं होता। गुरुजी यहाँ पे बैठे हैं, गुरुजी ही गुणगान करवा रहे हैं, गुरुजी की मर्जी से होता है और वो गुरुजी वही सुनवाते हैं जो उन्होंने सुनवाना होता है। जिस चीज़ से जिसको ब्लेस करना होता है ना वो वही सुनवाते हैं। और मैं गुरुजी की आज्ञा लेने से पहले गुरुजी ही सुनाते हैं। इस चीज़ को मैं फिर आपको रिपीट करती हूँ इस छोटे से सत्संग से कि गुरुजी की मर्जी के बिना कुछ भी यहाँ सुनवाया नहीं जा सकता। जितना भी प्लानिंग कर लो, जितने भी रिमाइंडर रख लो, अगर गुरुजी नहीं चाहेंगे ना वो सत्संग यहाँ नहीं सुनाया जाएगा। संगत जी दो तीन महीने पहले मुझे एक सेवा और मेरा बड़ा मन था कि एक इन वन स्वरूप जी का सत्संग है, उस स्वरूप में गुरु जी हैं, शिव जी हैं और गुरु नानक देव जी हैं। आप सब लोगों ने बहुत देखा होगा। तो वो स्वरूप मेरे को पसंद था और कैसे गुरुजी ने मुझे उस स्वरूप से ब्लेस किया, वो बड़ा प्यारा सत्संग है। वो तीन चार महीने पहले मुझे सेवा मिली, मेरा बड़ा मन किया कि मैं वो स्वरूप का सत्संग ज़रूर शेयर करूं। मैंने उस स्वरूप को आगे मैं रिमाइंडर की तरह रख लेती हूँ ताकि मैं भूलूँ ही नहीं और ये मैं सत्संग ज़रूर शेयर करूँ। मैंने गलती की, अपना दिमाग लगाया। गुरुजी कहते हैं जब आप गुरुजी की शरण में, गुरुजी के दरबार में आते हो ना, अपना दरबार अपनी जुतियों के साथ बाहर छोड़ के आओ। मैंने गलती की, सॉरी, दिमाग लगाया, सेवा कर ली। और जब मैं आज्ञा लेने लगी ना, आज्ञा भी क्या, जब मैं ऐसे बंद करने लगी तो तब मैंने देखा अरे ये तो स्वरूप था, मैंने विजुअल रिमाइंडर की तरह रखा था। तो गुरुजी ने मुझे रियलाइज़ करवा दिया कि तेरे कि तेरे चाहने, तेरे प्लान करने से या तेरे रिमाइंडर से कुछ नहीं होगा। सत्संग वही सुनवाया जाएगा जो गुरुजी सुनवाना चाहते हैं, जिससे गुरुजी मुझे भी और आप सब लोगों को भी ब्लेस करना चाहते हैं। तो संगत जी, जब भी आपको जब भी सेवा मिलती है गुरुजी का गुणगान करने की, ये बात आप अपने मन में ठान लो कि गुरुजी आपको भी ब्लेस कर रहे हैं, सुनने वालों को भी ब्लेस कर रहे हैं और गुरुजी की मर्जी से ही, उनकी मेहर से ही आपको सेवा मिली है। संगत जी, आप टेंशन मत लिया करो, गुरुजी ही सुनवाते हैं, क्योंकि आपकी प्लानिंग चलेगी नहीं। इस दरबार में आके जब आप सेवा करने लगते हो ना, गुरुजी ही सुनवाते हैं। आपके मुखमंडल पे, आपके वोकल कॉर्ड पे गुरुजी बैठते हैं, उनकी मर्जी से ही आप सत्संग सुना सकते हो। तो गुरुजी का बहुत शुक्राना आज मुझे ब्लेस करने का, आप सब लोगों को ब्लेस करने का। गुरुजी आपको मेरा शुक्राना, प्लीज़ बहुत शुक्राना, आपकी ब्लेसिंग्स का शुक्राना कबूल करो, सेवा कबूल करो। इसी तरह से सेवा देते रहो। गुरुजी का गुणगान सबसे बड़ा पार्ट। और संगत जी thank you for joining, thank you so much Anjali aunty, Devendra aunty, Guruji नाल मौजा की पूरी team, thank you so much इस सेवा के लिए। शुक्राना गुरुजी महाराज ये सेवा देने के लिए। मुझसे कुछ भूल चूक हो गई हो तो संगत जी और गुरुजी माफ़ कर देना। गुरुजी ऐसे ही गुणगान करवाते रहो, ऐसे ही सेवा सिमरन शुक्राना सत्संग करवाते रहो। बहुत बहुत शुक्राना गुरुजी का। Thank you so much संगत जी। Stay safe, stay blessed.